Hello friend, welcome to online free study. स्वागत है आपका Online free Study। तो फ्रेंड डेली सुबह सुबह हम टेन ए एम पर आप लोगों के लिए लेके आते हैं मैथ की क्लास, और जो कि previous year question है हमारे आ, जो हमने आ, पटवारी में देखे थे 2017 के, ओके, और इसी को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। आज हम करने वाले हैं ट्वेंटी सिक्स की, ट्वेंटी सिक्स दिसंबर की हम जो है सेकंड शिफ्ट और फर्स्ट शिफ्ट दोनों करेंगे, यानी कि हम फोर्टी क्वेश्चन पर डे हिसाब से करते हैं, ओके। और अब से जो है आपको फोर्टी क्वेश्चन ये मतलब दो चार शिफ्ट और रह गई हैं, ओके, दो तीन शिफ्ट और रह गई हैं। उसके बाद हम जो करेंगे प्रैक्टिस टेस्ट करेंगे, ओके, प्रैक्टिस टेस्ट रहेंगे और प्रैक्टिस टेस्ट में याद रखेंगे, प्रैक्टिस टेस्ट के साथ में जो है हम जो है कुछ reasoning क्वेश्चन भी लेंगे और कुछ इससे अच्छे भी क्वेश्चन लेंगे। देखिए ये वाले जो पिछले 2017 का जो एग्ज़ाम था वो बहुत आ, देखा जाए तो सरल था, लेकिन जो अब एग्ज़ाम आएगा थोड़ा टफ आएगा, इसलिए मैं जो प्रैक्टिस टेस्ट बनाऊँगा वो इसी के हिसाब से बनाऊँगा जो अभी जो है एम पी, एम पी पुलिस के जो एग्ज़ाम हुए थे उसी प्रकार से हम जो है क्वेश्चन करेंगे, ओके। चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। यहाँ पर इसकी pdf वगैरह telegram Group में मिल जाएगी, telegram Group वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से अगर आप देख सकते हैं Online free Study के नाम से सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी। नोट्स वगैरह भी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करेंगे कि आपको नोट्स चाहिए, आपको Gk के नोट्स चाहिए वो भी मिल जाएंगे, आपको हिंदी के नोट्स चाहिए वो भी मिल जाएंगे, ओके। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपको दिखा हुआ है, आप पेन पेपर कॉपी निकाल लीजिएगा। क्वेश्चन है क्रम में लुप्त संख्या बताएं, ओके, क्रम में लुप्त संख्या बताएं। तो भैया ये लुप्त संख्याएं जो यहाँ पर लिखी हुई हैं देखिएगा, एक तो ग्यारह है, ग्यारह से अट्ठासी हो गया, ग्यारह से अट्ठासी हो गया भैया। यहाँ पर देखिए सत्तर बढ़ रहा है, ओके, फिर यहाँ पर फिर सोलह हो रहा है। तो ये थोड़ा सा जो है हमें कन्फ्यूज़न कर रहा है कि भाई ये जो है थोड़ा सा पैटर्न नहीं बनेगा। तो हम एक काम करते हैं, ग्यारह से यहाँ पर सोलह हो गया यानी प्लस फाइव हुआ है, ओके, फिर ग्यारह से यहाँ पर हुआ है और ये भी प्लस फाइव हुआ है, ओके, और यहाँ पर भी देखिए ये प्लस फाइव होगा, ओके। तो हमें चाहिए कौन सा, इसके बाद वाली, बहत्तर के बाद वाली, जो कि ये क्वेश्चन मार्क है वो वाली चाहिए। अगर हमें यहाँ से अट्ठासी, ये ये अट्ठासी आठ माइनस हुआ, फिर से आठ माइनस हुआ, ओके, यहाँ पर जो नेक्स्ट संख्या आएगी वो यहाँ पर आएगी, तो हमें ये वाली नहीं चाहिए, हमें चाहिए ये वाली, यानी कि इक्कीस में के प्लस कर दें हम पाँच, तो हमें अगली संख्या मिल जाएगी जो कि ट्वेंटी सिक्स होगी और ट्वेंटी सिक्स की हमारा आंसर होगा। Option number two is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है हमें, क्या दिया है देखिएगा, क्वेश्चन है हमारे पास, ओके, क्वेश्चन ये हमारे पास दिया हुआ है, पुरुषों की एक निश्चित संख्या एक कार्य को साठ दिनों में पूरा करती है, आठ अन्य पुरुषों के साथ कार्य दस दिन कम में पूर्ण हो जाएगा, ओके, तो प्रारंभ में पुरुषों की संख्या कितनी थी। पहली चीज़ आप एक चीज़ दुनिया सुनिएगा मेरी बात, क्वेश्चन को बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ना है, तो क्वेश्चन में ही आपसे जो है आंसर की झलक दिख जाती है। पहली चीज़ देखिएगा, पुरुषों की एक निश्चित संख्या है, जो पुरुष हैं वो एक निश्चित संख्या, यानी कि पहले वाले में और दूसरे वाले में जो निश्चित संख्या है उसमें से उससे पहले वाले में निश्चित संख्या है, मतलब मान लीजिए मैंने कि एम वन एक निश्चित संख्या है, पुरुषों की संख्या एम वन है, और वो कार्य को साठ दिन में कंप्लीट कर लेते हैं। कोई भी कार्य है जो, यानी मान लीजिए एक कार्य है, दो कार्य जो भी है, उसको एक दिन में या दो मतलब एक कार्य करते हैं, एक घर बनाते हैं, कुछ भी करते हैं, वो कर लेते हैं। अब उसने बोला है आठ अन्य व्यक्ति और आ जाते हैं। अन्य व्यक्ति मतलब जी एम वन जो है वो तो है ही है ही, एम वन व्यक्ति तो है ही है ही, उनके साथ साथ आठ व्यक्ति और आ गए हैं ऐसे जो कि काम कर रहे हैं, और कार्य जो है दस दिन कम में पूर्ण हो जाता है। पहले पचास दिन में, पहले साठ दिन में हो रहा था, अब जो है पचास दिन में ये कार्य कंप्लीट हो रहा है। कितने हो रहा है? पचास दिन में ये कार्य कंप्लीट हो रहा है। या तो आप एक काम कर सकते हैं, इसका इंटू इससे कर दीजिएगा, अंदर में कर दीजिए पाँच अट्ठे चालीस, तो ये चार सौ हो गया हमारे पास, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा आपका पचास एम। अच्छा पचास एम यहाँ पर हो गया, यहाँ पर साठ एम है, पचास एम, साठ एम में से पचास एम जाएंगे तो दस एम बचेंगे। मैंने डायरेक्ट लिख दिया ये चीज़, ये चीज़ आपको I think समझ में आनी, आनी चाहिए। एक जीरो से एक जीरो इसका काट दिया, एम वन की वैल्यू यानी कि एम वन हमारा स्टार्टिंग में जो इतने व्यक्ति थे उनकी बात हो रही है, वो बचे हमारे पास चालीस। और पूछा क्या था, प्रारंभ में जो व्यक्ति हैं वह कितने थे? प्रारंभ में व्यक्ति जो थे वो थे चालीस। कितने थे? चालीस थे। इसका आंसर आएगा फोर्टी, ऑप्शन नंबर वन में दिया हुआ है। ओके चलिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है two zero four eight into two zero nine six into eight nine zero seven into seven four five six को पाँच से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा? शेषफल क्या होगा? देखिए इसके अगर आप बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे वो ये सोचेंगे इनमें पाँच पाँच का भाग दे दिए उसका जो शेषफल होगा वही शेषफल होगा, वो भी आप बिल्कुल सही कर रहे हैं। बाकी आप एक और चीज़ ध्यान दीजिएगा, जैसे कि हम बोलें यहाँ पर अगर पाँच की विभाज्यता का रूल क्या होता है, तो पाँच की विभाज्यता का रूल जो है लास्ट में जो भी अंक आता है वो या तो पाँच होना चाहिए या तो पाँच से विभाज्य होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिएगा एक में आपको दिया है ये वाली, ओके मैं हर हर एक के लास्ट लास्ट संख्या जो है मैं ले लेता हूँ, ओके हर एक की, ओके यहाँ से मैंने सेवन ले लिया, यहाँ से मैंने सिक्स ले लिया, ओके हर एक में मैंने भाग करा तो यहाँ से तीन बचा मेरे पास, यहाँ से मेरे पास एक बचा मेरे पास, यहाँ से मेरे पास दो बचा मेरे पास, यहाँ से बचा मेरे पास एक, ओके। अब याद रखेंगे कि जब भी आप किसी भी संख्या का किसी संख्या में भाग लगाते हैं और जो उसका शेषफल बचता है वो क्या होता है, वो उनका गुणनफल ही बराबर होता है, ओके। तो गुणनफल बिल्कुल इसके बराबर होगा, ओके। तो तीन का एक में करा तीन, तीन का दो में करा छः, और ये छः का एक में करेंगे तो एक, और फिर से पाँच का गुणनफल और पाँच का भाग दे दिए तो बचेगा कितना, एक शेषफल बचेगा। कितना बचेगा, एक शेषफल बचेगा, जो कि आपका करेक्ट आंसर होगा, ओके। आपको करना ज़्यादा कुछ नहीं था, बस लास्ट वाली संख्याओं को, अंकों को उठाना था, इकाई के अंक को, और इकाई के अंक में आपको भाग देना था। पाँच का जो शेषफल बचता उसका भी इंटू करना था, और फिर उसके बाद जब तक जो है पाँच का भाग नहीं जाता है लास्ट तक, तब तक आपको देते रहना है, ओके। ये इसका एक शॉर्ट फॉर्म है। बाकी आप इसमें करेंगे तो बीस में चला जाएगा, फिर ठीक है ओके, यहाँ पर जीरो आ जाएगा, फिर आपको फिर क्या करना, पाँच नौ पैंतालीस, यहाँ करना तीन फिर से बचेगा, ऐसे करेंगे तो भी आपको हो जाएगा, लेकिन टाइम लग जाएगा। आंसर आएगा वन, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, क्वेश्चन क्या है देखिएगा, यदि फोर एक्स की power cube plus two x square plus a x plus one है, आपको ये एक जो है फॉर्मूला टाइप का दिया है, उसके बाद दिया टू एक्स प्लस वन, एक पूर्ण विभाजन है, तो ए का मान ज्ञात करिए, ए का मान ज्ञात करिए। मैं एक काम करता हूँ, एक्स की वैल्यू निकाल लेता हूँ। एक्स की वैल्यू आई वन बाई टू, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू, मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई। मैं एक्स की वैल्यू सब में रख देता हूँ, जिससे क्या है एक्स एक्स की वैल्यू सबको क्या हो जाएगी, प्लस या माइनस हो जाएगा, बाकी मेरे पास बचेगा क्या, ए बचेगा, और हमसे ए की वैल्यू पूछी है तो हम ए की वैल्यू यहाँ पर कर देते हैं। फोर ए का क्यू, ए का एक्स का क्यू दिया है तो वन बाई टू हमने निकाला था, एक्स की वैल्यू वन बाई टू का क्यू कर देते हैं। ओके, प्लस टू एक्स का स्क्वायर दिया है, वन बाई टू का भी हम स्क्वायर कर देते हैं, माइनस है तो माइनस में लगा दिया, प्लस अब यहाँ पर मैंने प्लस की जगह डायरेक्ट माइनस लिख देता हूँ और ए बाई टू लिख देता हूँ, क्योंकि वन बाई टू एक्स की वैल्यू है तो इसलिए ओके प्लस वन लिख देता हूँ। यहाँ पर देखिएगा ये फोर है, यहाँ पर अगर हम इसको क्या करेंगे, क्यूब करेंगे माइनस को तो ये माइनस देगा, ओके, और वन बाई एट यहाँ पर आ जाएगा। ओके, यहाँ पर देखिए स्क्वायर है और स्क्वायर अगर मैं माइनस को स्क्वायर करूँगा तो प्लस देगा, मेरे पास यहाँ पर आएगा दो, यहाँ पर आएगा चार। ओके, यहाँ पर माइनस चल ही रहा है, ए प्लस टू यहाँ पर चल रहा है, प्लस वन चल रहा है। ओके, तो चार से इसको काटूंगा तो ये दो से इसको काटूंगा तो चार दो आएगा यहाँ पर। ओके, चार से इसको काटूंगा तो ये दो आएगा यहाँ पर, माइनस का वन बाई टू प्लस का वन बाई टू यहाँ से बच रहा है, तो प्लस और माइनस वन बाई टू मैं इन दोनों को हटा दूंगा, तो ये दोनों हट गए मेरे पास। ओके, हट गए, यानी कि मेरे पास इतनी वैल्यू मेरे पास यहाँ से जो है इतनी वैल्यू हट गई। ओके, मैंने हटा दिया। अब हमारे पास बचा क्या क्या है, माइनस का ए बाई टू बचा है और प्लस का वन बचा है। ओके, अब मैं एक काम करता हूँ, मुझे चाहिए ए की वैल्यू, तो मैं क्या करता हूँ कि मैं वन को जो है यहाँ पर पहुँचा देता हूँ, वन माइनस का हो गया। ओके, और दो को भी क्या करता हूँ मैं इसको इधर पहुँचा देता हूँ, तो दो इंटू में पहुँच जाएगा। ओके, ए माइनस का है तो दो यहाँ पर ए जो आएगा वो आएगा दो बराबर, यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर भी माइनस है, माइनस से माइनस में काट दूंगा तो ए की वैल्यू दो आ जाएगी। क्या आ जाएगी, प्लस का दो आ जाएगी। यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी है, प्लस के टू। ओके, चलिए आगे अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या दिया है। एक्स की पावर दी है, फाइव की पावर दी है एक्स, उसकी पावर दी है फोर, बराबर में दिया है आपको पंद्रह की पाँच की पावर बारह, तो एक्स की वैल्यू निकाल ली। अब एक चीज़ बताइएगा मुझे, एक्स की पावर फाइव की पावर एक्स दिया है और ये दिया है फोर। अब एक चीज़ बताइए, अगर मैं यहाँ पर से ये हटा देता हूँ तो एक्स की, एक्स की जो वैल्यू होगी वो फोर से इंटू हो जाएगी क्या मल्टीप्लाई हो जाएगी? तो बिल्कुल। आप एक काम कर सकते हैं, बारह जो दिया हुआ है, ये जो इसकी पावर दी है बारह की, ओके, पाँच की पावर दी है, तो इसमें बारह चार का उसको भाग दे दी तो कितना आएगा, चार तीन बारह। ओके, तो यहाँ पर जो x की वैल्यू होगी, या फिर मैं एक काम कर सकता हूँ, चार को एस पाँच जो ये वाला जो पाँच है मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, पाँच की पावर क्यू, ओके, और इसकी भी पावर फोर ऐसे लिख सकता हूँ। ये चार तो मेरे यहाँ पर सेटिस्फाई कर दिए, बाकी x जो होगा मेरा तीन हो जाएगा। तो फाइव की पावर कितना है, तीन है, और x की वैल्यू पूछी है तो x की वैल्यू तीन आ जाएगी हमारे पास, ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया हुआ है। ओके, चलिए आगे अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, यदि ए, यदि एक से शुरू होने वाली लगातार विषम संख्याओं के निश्चित संख्याओं का योगफल इक्यावन एक चौरासी है तो कितनी विषम संख्याओं का को जोड़ा गया होगा। अगर एक क्वेश्चन ये सिंपल ये पूछ रहा है कि मैंने क्या करा, एक से एक से स्टार्ट करनी है विषम संख्या, एक से तीन, जैसे मतलब मैं ये बोलूँ कि एक हो गया, ओके, एक को जोड़ दिया पहले मैंने, ठीक है, ओके, तीन को जोड़ दिया, ओके, फिर पाँच को जोड़ दिया, ऐसे मैं प्लस करते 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 गया और मेरा जो सम आया है, क्या आया है, मेरे जो सम आया है वो इक्यावन चौरासी आ गया है। तो भाई ये पूछने वाला है कि वो एक दो तीन चार ऐसे कितने पदों को, कितने एन पदों को जोड़ा गया होगा कि मेरा इक्यावन चौरासी आंसर आया है, है ना। ये उससे क्वेश्चन आपसे पूछा है। अब आपको मैंने कुछ क्वेश्चन, कुछ जो है आपको फॉर्मूले बताए हुए थे, वो फॉर्मूले आपको ध्यान करना है और फॉर्मूले जो है वो क्या है वो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए विषम संख्याओं अगर आपको निकालनी है, विषम संख्याओं का सम निकालना है तो आपको एन स्क्वायर निकालना होगा। क्या निकालना होगा, एन स्क्वायर, ओके, इक्यावन चौरासी, ओके, ये एन स्क्वायर निकालना होगा। अब एन स्क्वायर निकालना होगा, लेकिन हमें तो चाहिए एन की संख्या। एन स्क्वायर तो हमें दिया हुआ है, क्या दिया है, विषम विषम संख्याओं का जो विषम श्रेणी का जो योग होता है, विषम संख्याओं का जो श्रेणी होती है उसके योग जो होता है वो होता है आपका एन स्क्वायर, और इसके पद निकालने हमें एन। तो अगर हम यहाँ पर एन की वैल्यू निकालनी है तो एन बराबर यहाँ पर हमारे जगह अंडर रूट में इक्यावन चौरासी, ओके, ये हो जाएगा इक्यावन चौरासी। अब इसका जो है स्क्वायर रूट निकालना है। अब स्क्वायर रूट निकालना मैं समझाता हूँ कैसे निकालना है स्क्वायर रूट, बहुत ही इजी है। मैंने आई थिंक यार आज से अब स्टार्टिंग की थी मैंने यूट्यूब पर वीडियो बड़ा बता बताना, तो दूसरी या तीसरी वीडियो मेरी यही थी कि स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं, आप जाकर एक बार चेकआउट कर सकते हैं। तो एक चीज़ बताइएगा, पहले मैं दो दो के इसमें इसको पेयर में बांट लेता हूँ, ओके, और यहाँ पर लास्ट में लिखा हुआ चार, ओके, तो चार को मैं ऐसा क्या लिखूं, चार ऐसा कौन सा मैं जो है इस किसी चीज़ का स्क्वायर करूं कि मेरा जो इकाई का अंक आएगा वो चार आएगा। अगर मैं दो का स्क्वायर करता हूं तो इकाई का अंक जो है मेरे पास चार आता है। अगर आठ का स्क्वायर करूं तो मेरे पास चौंसठ आता है, यानी इकाई का अंक भी मेरे पास चार आता है, ठीक है। यानी कि इकाई का अंक जो है हमारे पास कितने हो सकते हैं, इकाई के अंक या तो दो होंगे या तो आठ होगा, इकाई का अंक या तो दो होगा या आठ होगा। अब इक्यावन पे आ जाते हैं, ये इक्यावन लिखा है। अब एक ऐसा स्क्वायर रूट ढूंढिए, एक ऐसी वैल्यू ढूंढिए जो इक्यावन के पास हो, यानी हम दो ऐसी वैल्यू ढूंढेंगे जो इक्यावन के पास हो। तो देखिए आठ आठ ये चौंसठ, चौंसठ जो है आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ आएगा हमारे पास, जो कि इससे बड़ा है, ओके। सात सतई उनचास, यानी कि उनचास जो वैल्यू है सात का अगर स्क्वायर कर रहे हैं हमारे पास तो ये इससे कैसा है, बड़ा है। यानी एक तो सात है एक आठ है, ये आपका इकाई का अंक तो पहले दो और आठ, दो और सात में, दो और आठ में से एक आने वाला है, ओके।
और आपको अब दो संख्याएं और मिल गई हैं ढाई की जगह पर, या तो सात आएगा या आठ आएगा। अब कैसे कंफर्म करें कि सात आएगा या आठ आएगा? आपको करना ये है, सात और आठ का क्या कर लीजिए, इंटू कर लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, सात और छप्पन होते हैं। तो आपको बस ये देखना है कि हमारी जो रियल वैल्यू है, यानी कि आपकी जो इक्यावन है वो क्या छोटा है या बड़ा है छप्पन से। अगर छप्पन से वो छोटा है तो हम छोटी वैल्यू लेंगे, क्या लेंगे, हम छोटी वैल्यू लेंगे। ओके, ये वाली छोटी वैल्यू हम यहाँ पर लेंगे और ये वाली छोटी वैल्यू लेंगे। ओके, अगर बड़ा है तो हम बड़ी वैल्यू लेंगे। ओके, ये इस प्रकार की ध्यान दीजिएगा। ओके, तो आपको ध्यान देना है कि हमें छोटी वैल्यू लेंगे, इक्यावन है। ओके, तो हम इक्यावन यहाँ पर, इक्यावन के साथ सेवन और यहाँ पर टू लेंगे तो सेवेंटी टू यहाँ पर आएगा, स्क्वायर रूट यहाँ आएगा सेवेंटी टू। बाकी आप एक चीज़ और भी कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल चीज़ कि आप सेवेंटी टू और सेवेंटी एट अगर आपको है तो आप एक काम कर सकते हैं, सेवेंटी एट एट का करें, आठ आठ चौंसठ, चौंसठ आ गया, फिर उसका एक और बार करेंगे तो यहाँ पर जो है आठ नहीं आएगा। ओके, वो और कुछ आएगा। ठीक है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। बाकी इसका आंसर एट सेवेंटी टू होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, औसत निकालना है बावन, तिहत्तर, सत्ताईस, बयालीस और सोलह का। ओके, इसका औसत आपको निकालना है। औसत क्या होगा वो आपको जल्दी से कमेंट कर देना है क्वेश्चन में, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। ओके, तो पचास और आपका हो गया यहाँ पर कितना, देखिए ये इसको जोड़ देंगे तो ये सौ हो गया। ओके, तिहत्तर और सत्ताईस कितना सौ हो गया। ओके, सौ और यहाँ पर कितना हो गया भाई सौ, एक सौ, एक सौ पचास। ओके, एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ साठ और एक सौ साठ और यहाँ पर आठ, एक सौ, एक सौ साठ और एक सौ अड़सठ और एक सौ अड़सठ यहाँ पर कितने बयालीस हो गए, तो दो सौ कितना हो गया, दो सौ दस हो गया। दो सौ दस का आप पाँच में भाग लाए, पाँच चौक बीस और पाँच दूनी दस, तो बयालीस आंसर आएगा ऑप्शन नंबर टू में। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास है, कला की आयु म, ओके एक मिनट, ये क्वेश्चन बहुत ऊपर चला गया भाई। ओके, ये कहाँ पर थे हम, हम्म, ऊपर चला गया, हाँ यहाँ पर थे। चलिए, कला की आयु माला की आयु के अनुपात का तीन अनुपात चार है। यदि दो वर्ष पहले उनकी औसत आयु बारह वर्ष थी तो चार वर्ष पहले कला की आयु क्या होगी। तो पहली जो पहली चीज़ देखिएगा, आपको क्या पता है कि कला पता है और आपको माला पता है। कला की आयु और माला की आयु का अनुपात आपको तीन अनुपात चार दिया हुआ है ऑलरेडी। ठीक है, ओके। दो वर्ष पश्चात, दो वर्ष पहले, यानी हमार हम जहाँ पर है उससे पहले जाना है, पहले मतलब कि आगे नहीं, पहले आना है, मतलब आगे बढ़ना है। ओके, अगर आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि हर एक में मैंने इसका भी दो साल ले लिया और इसका भी दो साल ले लिया, यानी कि मैं टोटल ऑल ओवर बढ़ गया चार साल। ओके, तो इसमें दिया है बारह साल, कितना दिया है बारह साल उनका औसत है। अगर मैं औसत निकालता हूँ तो दोनों का औसत, अगर दो सौ दोनों का औसत बारह है तो इनका टोटल जो होगा वो होगा चौबीस। ओके, और अगर मैं यहाँ पर उससे बोला है, क्या बोला है, दो साल पहले बोला है, तो दो साल पहले उनसे बोला है तो ये चार चौबीस कितना होगा, यहाँ पर आ गया अट्ठाईस आ जाएगा।
ये अट्ठाईस एक्चुअल में क्या है, अट्ठाईस वो वह चीज़ है जब वह दो वर्ष पहले आई और उनके दो वर्ष पहले के बाद का औसत जो है वो बारह है और उसके बाद की बात हो रही है, तो अट्ठाईस बराबर क्या होगा, अट्ठाईस बराबर जो है यहाँ पर हमारा अट्ठाईस बराबर जो है इनका क्या होगा और इनका योग होगा, इनका योग यानी कि ये जो है इन दोनों का योग होगा, ठीक है। अट्ठाईस मतलब इन दोनों का योग होगा, इन दोनों का योग मतलब सात बराबर कितना अट्ठाईस, तो सात सौ अट्ठाईस यानी एक की वैल्यू कितनी चार के बराबर होगी, एक की वैल्यू कितनी चार के बराबर होगी। तो पूछा क्या है आपसे, कला की आयु पूछी है, कला मतलब यहाँ पर दिया है चार तिया बारह, ओके चार का इंटू करेंगे चार तिया बारह, और आपसे क्या पूछा है चार साल पहले की आयु बतानी है। चार साल पहले मतलब आपको क्या आना है, पीछे आना है, चार साल पहले मतलब आपको चार साल पीछे आना है, पीछे मतलब इसको चार साल माइनस करना पड़ेगा, तो ये आठ साल की उस समय होगी। बहुत ही सिंपल चीज़ है, ध्यान देने वाली चीज़ है कि ये दो वर्ष पहले की पूछ रहा है, ओके, और यहाँ पर चार साल पहले की पूछ रहा है। तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, दो साल चार साल छः साल हो गए आपके, और यहाँ पर औसत आपको काम देगा, औसत का आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कितना औसत दिया है, ओके। बाकी यहाँ पर आंसर जो होगा आठ होगा। ऐसे मैंने ये कराया, इस, इस प्रकार से करेंगे तो और ईजी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है, एक आयताकार डिब्बे की पूर्णांक भुजाओं की लंबाई एक, तीन और चार अनुपात में है, निम्न डिब्बे का आयतन क्या हो सकता है। डिब्बे का आयतन क्या हो सकता है वो पूछा है आपसे। अच्छा एक चीज बताइएगा मुझे, मेरे पास एक जो है आयत आयताकार डिब्बा है, इस प्रकार मैंने डिब्बा ले लिया, ठीक है, ये डिब्बा ले लिया मैंने, एक इस प्रकार का मैंने डिब्बा ले लिया आपको, ठीक है। अब इस डिब्बे में उसने मुझे इसको दे दिया एक, इसको दे दिया तीन, इसको दे दिया चार, तो ये तो ये हो गई हमारी क्या ब्रेथ हो गई, यानी कि मैंने बोला बी हो गया, ओके। ये हो गई मेरी आ, क्या हो गई आ, जो लंबाई हो गई वो हो गई, और ये जो है मेरी हाइट हो गई, ये हो गई मेरी हाइट। तो ये मैंने क्या निकाला है, ये मैंने निकाला है इसका क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कह लीजिए, ओके, या फिर मैं कह सकता हूँ इसका आयतन, क्या कह सकता हूँ इसका आयतन मैंने निकाला है, मतलब इसके अंदर कितनी चीज़ भरी जा सकती है वो मैंने यहाँ से फॉर्मूले से ये आपको दिखा दी है, ओके। अब फॉर्मूले में एक चीज़ बताइएगा मुझे कि आपको इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान देना है, तो L बराबर अगर हम बात करें यहाँ पर, तो देखिए मैं वन को इसको वन एक्स मान लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मान लेता हूँ थ्री एक्स, ओके, और यहाँ पर मान लेता हूँ चार एक्स, ओके, ये है चार एक्स, ओके। और ये जो चार एक्स है इसको अगर मैं बताऊँ, इसको करेंगे, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ये जो है इसको सॉल्व आपको करना पड़ेगा, तो आपको क्या आएगा, ये आएगा चार तीन बारह, तो बारह एक्स क्यू क्या आएगा, क्यू आएगा।
एक्स क्यू आएगा, क्यू आएगा कि नहीं आएगा, एक्स क्यू आएगा। अब मुझे ये बताइएगा एक्स का जब क्यू आ रहा है, क्या आ रहा है एक्स के साथ बारह क्यू, बारह के साथ एक्स का क्यू आ रहा है, तो आपको एक चीज़ देखनी पड़ेगी कि ये जो है किसके साथ में इंटू करें, हम किसी चीज़ का इंटू करें या किसी चीज़ का हम अगर भाग करें, बारह में भाग कर देते हैं, क्या कर लेते हैं, भाग कर लेते हैं, तो क्या ये आएगा क्या, जैसे कि मैं मान लूँ ऑप्शन मैंने वन लिया, वन लिया तो वन यानी कि अड़तालीस लिया, अड़तालीस बराबर मैं क्या ले लेता हूँ बारह, ओके एक्स क्यू ले लेता हूँ, ठीक है। तो बारह, बारह का कितना होगा, बारह चौक अड़तालीस। क्या ये मैं ही मेरे पास क्यूब मिल रहा है, क्या मेरे पास क्यूब नहीं मिल रहा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर वन गलत हो जाएगा, ये हमारा आंसर नहीं होगा, ओके। इसी प्रकार हम जो है छप्पन को लेते हैं, छप्पन यहाँ पर बारह से काटते हैं तो ओके यहाँ पर काटेंगे, काट दीजिए, काटेंगे तो आप देखेंगे कि ये छप्पन जो है ती, तीन छिंग ओके बारह, और यहाँ पर काटेंगे तीन एकम तीन, और यहाँ पर काटेंगे ओके सॉरी चार से काट दिए, तीन चौक बारह, ओके यहाँ पर काट दिए चार तीन बारह, ओके यहाँ से काटेंगे चार एकम चार, चार चार चौक सोलह, ओके ये काटेंगे तो यहाँ पर भी जो है ये क्या एक्स क्यू यहाँ पर है, क्या क्यू बराबर है, ये भी बिल्कुल गलत हो जाएगा, ये भी हमारे पास छप्पन भी हमारा आंसर नहीं होगा। छप्पन के बाद चौंसठ रखते हैं, चौंसठ क्या है यहाँ पर बारह से काटेंगे, ओके तो यहाँ से काट दीजिए, बारह से काटेंगे तो ये इसको भी काट दीजिए, इसको काटेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये भी गलत हो जाएगा, ओके छः चौक चौबीस ये भी गलत हो जाएगा, यहाँ पर भी हमारा नहीं आएगा, ओके। उसके बाद हमारा जो है यहाँ पर रखते हैं नाइन्टी सिक्स, ओके नाइन्टी सिक्स को काटते हैं और ये बारह से काटेंगे, एक्स क्यू यहाँ पर दिया ही हुआ है, ओके बारह अट्ठे छियानवे, एक्स बराबर क्यू है, तो क्या ये क्यूब है, क्यूब है बिल्कुल है, टू का क्यूब दिया हुआ बिल्कुल है, यहाँ पर टू का क्यूब यही दिया हुआ है क्यूब, ठीक है। तो ये जो है हमारा आंसर होगा यही ninety six, option number four is the correct answer. Very important question screen पर जो था वो मैंने आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं के गुणनफल और लघुत्तम समापवर्तक चौरासी और बारह है, दोनों संख्याओं का महत्तम समापवर्तक आपको ज्ञात करना है। देखिए एक तो एलसीएम, एक फॉर्मूला आप रट लीजिए, रटना ही पड़ेगा, एलसीएम इंटू एचसीएफ, ओके बराबर होता है दोनों जो संख्या दी हैं उनका गुणनफल। एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल होता है दोनों जो संख्या होती है उनका गुणनफल। हमें दिया गया है दोनों संख्याओं का गुणनफल कितना दिया है, दोनों संख्याओं का गुणनफल दिया है, दो संख्याओं के गुणनफल यानी कि चौरासी दिया हुआ है और उनका महत्तम समापवर्तक यानी एचसीएफ दिया है बारह, ओके। तो आपको एलसीएम निकालना है तो महत्तम समापवर्तक क्या होगा, एस एलसीएम निकालना है, लघुत्तम समापवर्तक सॉरी एचसीएफ निकालना है, सॉरी एचसीएफ निकालना है, ओके। तो आप निकालेंगे, आप इसको इंटू कर दीजिए, बारह सत्ते कितने होते हैं, चौरासी होते हैं, यानी एचसीएफ हमारे पास कितना आ जाएगा, एचसीएफ हमारे पास सात आ जाएगा, कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। तो आंसर क्या है हमारा ऑप्शन नंबर फोर में, ओके सेवन, ओके। चलिए आगे अगला क्वेश्चन है, डलिया ए में डलिया बी से बीस संतरे अधिक हैं, अरुण ने बीस बी से ए में पचास संतरों को स्थानांतरित किया, तब ए के पास बी की तुलना में तीन गुना संतरे हो गए। प्रारंभ में डलिया बी में संतरों की संख्या क्या थी? तो भैया ये क्वेश्चन जो है ये भी क्वेश्चन ट्रिकी है, मतलब आज की जो शिफ्ट है उसमें अगर हम देखें तो क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं और जितने फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट की बात करें तो दोनों ही में अच्छे क्वेश्चन हैं। तो एक बात, एक चीज़ बताएं मुझे, एक डल, ए डलिया है एक बी डलिया है, ठीक है। पहले उसने बोला है, मैंने बोला बी डलिया जो है मेरे पास, ओके, जो दूसरी वाले डलिया है उसमें एक्स संतरे हैं और उसने मुझसे बोला है कि इसमें एक्स प्लस ट्वेंटी संतरे, जो बीस संतरे क्या हैं इससे ज़्यादा हैं, ओके। और बाद में मैंने क्या करा, इससे पचास संतरे और ले लिए हैं। किससे ले लिए हैं? बी वाले से। तो बी वाले के पास तो पचास संतरे हो गए हैं और ये क्या हो गया है, ए की तुलना में बी की बी बी में जो है कितने, तीन गुने संतरे हो गए हैं। तो बी में कितने हो गए हैं, बी में ये देखिए अगर हम ए की बात करें तो तीन गुने संतरे हो गए हैं, ओके। ए से ए के पास तीन गुने संतरे हो गए और ए के पास तीन गुने का मतलब है तो बी के पास कितने यहाँ पर तीन गुने संतरे इसके बराबर होंगे, इसके बराबर होंगे कि नहीं होंगे? इसमें तीन गुना करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, ओके। और यहाँ पर पचास क्या हो गए संतरे, हमें प्लस करना पड़ेंगे क्योंकि हमने पचास संतरे इसको दे दिए। तो x प्लस ये हो जाएंगे सत्तर, ओके, और यहाँ पे जाएगा थ्री एक्स, ओके, यहाँ पर माइनस का डेढ़ सौ, ओके, यहाँ पर हो गया। इस माइनस को यहाँ पर ले जाइए, प्लस का हो जाएगा, यानी ये हो जाएंगे कितने, ये हो जाएंगे दो सौ बीस, ओके। और यहाँ पर इसको ले जाएंगे तो ये हो जाएंगे आपका टू एक्स, इसको वन से काट दीजिए, यानी एक्स की वैल्यू वन वन टेन आ गई। एक्स की वैल्यू मतलब जो आपके पास बी वाली टोकरी में संतरे थे वो आपको आ गए हैं। तो प्रारंभ में बी में कितने संतरे थे, वह थे एक सौ दस संतरे, ऑप्शन आएगा आपका टू, ओके। चले आगे अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। ए एक कार्य को दस दिन में कर सकता है, बी सी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर एक कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे आपको बताना है। वेरी इजी क्वेश्चन। ए जो है दस दिन में करता है, बी जो है पंद्रह दिन में करता है, एलसीएम ले लीजिए तीस आएगा, यहाँ पर तीन आएगा, इफिशियंसी इसकी इफिशियंसी दो दो आएगी, दोनों की इफिशियंसी मिला दी तीन और दो पाँच की इफिशियंसी के, टोटल वर्क हमारे पास तीस है, तो पाँच छः तीस, ये छः दिन में हमें ये पूरा काम करके दे देंगे, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। यदि ए बी से लंबा है, सी बी से नाटा है, डी ए से नाटा है पर सी से लंबा है, तो चारों में से सबसे नाटा यानी छोटा कौन है? पहली चीज़ तो एक चीज़ बताइएगा मुझे, अगर मैं यहाँ पर ये आपसे कहता हूँ कि सबसे अगर ए को पहली बार मैंने ए को बोला, ए यहाँ पर है, ओके, ये बोला ए बी से लंबा है, तो यहाँ पर बी जो है बी ए से क्या था होगा, छोटा होगा, ठीक है, ये हो गया बी मेरे पास, ओके। फिर बी जो है, फिर बोला है सी बी से नाटा है, जो सी जो है क्या है, ये सी जो है क्या है, बी से नाटा है।
सी की बात हो रही है, ये वाला सी आ गया हमारे पास, किससे नाटा है, ये जो है बी से नाटा है, तो सी बी से नाटा हो गया। डी ए से नाटा है, मतलब डी जो है, अगर डी जो आएगा ए से नाटा है बट सी से लंबा है, ओके, ए से नाटा है बट डी से, ए, किससे, ए से नाटा है लेकिन सी से लंबा है, सी से लंबा लेकिन बी से लंबा तो है नहीं है, बी से लंबा नहीं है, मतलब कि ये जो है अगर बात करें तो बी से छोटा होगा लेकिन ए से नाटा होगा और सी से कैसा होगा, बड़ा होगा डी। तो पूछा क्या सबसे छोटा कौन है, सबसे छोटा कौन है, सी आपका आ जाएगा, ऑप्शन आएगा टू। ओके, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बस लॉजिक भरा हुआ क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन दिया है one okay plus one minus two plus two three minus four plus five minus six बराबर आपको सौ पद दिए हैं, तो इनका योगफल आपको बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए मैंने आपको पहले तो एक चीज़ देखिएगा, मैंने एन पदों को आपको निकालना सिखाया है, विषम पदों की सम संख्या, अगर विषम पदों की विषम पदों को अगर निकालना है, उनका सम निकालना है तो एन स्क्वायर करना पड़ता है, सम पदों को निकालना है तो एन प्लस एन वन ये करना होता है। ओके, ये आपको करना होता है, ये पद आपको पता होनी चाहिए पद कितने हैं, तो आप इसका सम निकाल सकते हैं। ये सम पदों के लिए है, ये विषम पदों के लिए है। ओके, तो यहाँ से हम देखिए, अब एक चीज़ बताइएगा मुझे, एक साइड तो आपका विषम विषम ले लीजिए, एक साइड आप विषम विषम लेंगे, विषम देखिए एक थ्री प्लस फाइव यहाँ पर इस प्रकार चलेंगे, तो विषम पद जो आएंगे सौ तक यहाँ पर पद दिए हैं, तो विषम लास्ट वाला पद आएगा निन्यानवे विषम। ओके, और टोटल पद आएंगे हमारे पास पचास, कितने आएंगे पचास। अगर हम इसका सम करेंगे तो यहाँ पर एन स्क्वायर होता है तो पच्चीस, ये आएंगे हमारे पास पच्चीस सौ, कितना आ गया पच्चीस सौ आ गया हमारे पास इसका सम। अगर हम माइन हम अगर हम बात करें किसका, माइनस यहाँ पर हम बाहर निकाल देते हैं तो यहाँ पर हमें कितना बचेगा टू प्लस फोर प्लस इस प्रकार सिक्स बचेगा। इस प्रकार हमारे पास सौ पद सौ तक हम आ जाएंगे और हमें टोटल पद मिलेंगे यहाँ पर कितने मिलेंगे, टोटल पद मिलेंगे पचास, और ये माइनस चल ही रहा है। ओके, माइनस जो है बीच में चल रहा है। ओके, याद रखें हमने माइनस निकाल दिया है। और इसमें हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, एन बाहर होता है, एन प्लस वन यहाँ पर होता है, यानी इक्यावन और पचास का हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इक्यावन और पचास का मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कितना आएगा, आप जोड़ दीजिए। देखिए आप एक काम करिए, यहाँ पर आप कितना जीरो आ गया, पाँच एकम पाँच पचम पच्चीस, तो ये हमारे पास आ गया। अब देखिए यहाँ पर हमें माइनस दिया था तो हमने माइनस लिख लिया है, पच, आप, आपको दिया है पच्चीस सौ में से माइनस करना है पच्चीस सौ पचास, तो आपको एक चीज़ बताइएगा, ये हो गई प्लस की वैल्यू छोटी वाली, ये हो गई बड़ी वाली माइनस की वैल्यू, तुम्हारे पास माइनस का आएगा, क्या आएगा माइनस का पचास, हमारे पास आंसर आ जाएगा। यही ऑप्शन था क्वेश्चन नंबर था। ओके, ऑप्शन नंबर आपको सॉरी क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा था, ये वाला आपका चौदह नंबर क्वेश्चन था और ये ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन दिया, यदि एक बेलनाकार निकाय का वृत्त वक्रीय पृष्ठ क्षेत्रफल 660 वर्ग सेंटीमीटर है, जब उसकी त्रिज्या 7 सेंटीमीटर की है तो बेलनाकार निकाय की ऊंचाई कितनी होगी? हमें हाइट बतानी है एक बेलन की। ओके, तो देखिए एक बेलन, पहले तो हम एक बेलन बना लेते हैं। ओके, बेलन हम बना लेते हैं कि बेलन का जो है थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाए कि भैया बेलन जो है किस प्रकार जो है परफॉर्म करता है। ओके, किस प्रकार जो है इसमें काम में आता है, ठीक है। तो बेलन को हमने इस प्रकार बना ली, यहाँ पर जो है त्रिज्या रख ली हमने, ये जो है हमने त्रिज्या रख ली और यहाँ पर ये हाइट है। ओके, ये जो है आपकी आर है, ये हाइट है आपका, और ये आपका क्या है, बक आपका क्या है, एक वृत्त है। क्या एक वृत्त है। अब एक एक चीज़ बताइएगा मुझे, बेलनाकार पृष्ठ का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आपको दिया है, क्षेत्रफल दिया है। अब क्षेत्रफल होता, क्षेत्रफल निकालेंगे कैसे, क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। देखिए आपको पता है ये जो पूरा का पूरा है ये क्या है, व्यास है, तो इसको आप कैसे लिखते हैं, पूरा का पूरा क्या परिधि है, तो टू पाई लिखते हैं, टू पाई, और ये आपका आर लिखते हैं। ओके, टू पाई आर होता है, है ना, ये क्या इसका वृत्त का क्षेत्रफल टू पाई आर. ओके, ये हो गया। और आपको एच दिया है तो हाइट मैंने यहाँ पर कर दी, तो कोई दिक्कत, ये हो गया। और ये जो है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना दिया है, 660 वर्ग सेंटीमीटर दिया है। ओके, टू का टू का टू रहने दीजिए, पाई का मान बाईस बट्टे सात लिख दीजिए, आर की वैल्यू हमें त्रिज्या यानी कि सात दी है तो सात लिख दी है, एच की वैल्यू हमें नहीं दी है, बाकी हमें 660 दिया हुआ ये लिख दी। सात से मैंने सात काटा, ओके, बाईस तिया कितने हो गए, छियासठ हो गए, तो ये तीस आ गया। ये दो का काट दीजिए हो गया आपका पंद्रह, यानी एच की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह सेंटीमीटर। ओके, पंद्रह सेंटीमीटर आ जाएगी, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई है, फिफ्टीन सेंटीमीटर, ऑप्शन आ गया फोर्थ। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को, three x cube y plus nine x square y square plus twenty seven x y को एक्स वाई द्वारा विभाजित किया जाता है, तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। देखिए एक चीज़ बताइएगा मुझे कि अगर आप जो है x plus y plus plus z इस प्रकार की जो परफॉर्मेंस होती तो आप इसमें पूरे में भाग कर कर जो है आपका इसका आंसर आ जाता। लेकिन यहाँ पर जो पद दिया है, जो वैल्यू दी है वो थ्री एक्स वाई दी है, तब करना क्या है, बहुत ही सिंपल तरीका है, इसमें इसका कर दीजिए आप भाग थ्री एक्स वाई का, ठीक है, फिर प्लस कर दिए नाइन एक्स स्क्वायर। ये और भी इजी हो जाता है जब भी आपको करना हो तो इस प्रकार ही करिएगा, जब भी एक सिंपल वैल्यू दी हो आपको। फिर दिया है ट्वेंटी सेवन एक्स वाई दिया है और अपॉन में लिख दिए three x y. Okay, x y से इसका एक्स वाई गया, ठीक है, तीन तिरका नौ ये आ गया। अब देखिए लास्ट में सभी में नौ नौ दिया है, लेकिन बाय इसमें दिया है तो इस बाय वाले को तो हटा ही दीजिए, इसका काम खत्म सेकंड वाले का। ओके, इससे एक्स वाई से इसका एक्स वाई कट गया, ठीक है। यहाँ पर तीन दूनी कितना, तीन तिरका नौ यानी कि तीन, ये कितना आ गया, छः आ गया, यानी कि यहाँ आ गया आपका कितना, सॉरी यहाँ पर कितना आ गया हमारे पास, एक तो तीन आएगा, ओके एक्स वाई आएगा, थ्री एक्स वाई आ गया, ओके एक्स वाई आ गया और प्लस में नाइन है। लास्ट में देखिएगा नाइन यहाँ पर हमें मिल रहा है एक में और थ्री एक्स वाई मिल रहा है, तो थ्री एक्स वाई और नाइन यहाँ दोनों में मिल रहा है, ये दोनों में हो सकते हैं बिल्कुल, और ये वाला भी हमारा क्वेश्चन नहीं होगा, ठीक है। बाकी अगले में एक्स वाई काट दीजिए, एक वाई से वाई काटा, एक्स से ये स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर तीन से तीन कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर, ओके बचा कुछ नहीं यहाँ पर, तो x square plus three x y plus nine, तो ये ऑप्शन नंबर वन में ही दिया है, तो यही हमारा आंसर होगा वन। ओके चलिए अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। स्क्रीन पर आपको बताना है ये वाला क्वेश्चन कैसे किया जाएगा। कमेंट करेंगे मुझे आराम से, बहुत ही सिंपल है। जब भी मैंने स्टार्टिंग में जब इस प्रकार की जब पढ़ाना स्टार्ट किया था तो ये ट्रिक मैंने सबसे पहले आपको बताई थी, आप जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं। मेरी बहुत पुरानी जो मेरे पेन पेपर वाली कॉपियां हैं, वो मेरी पेन पेपर वाली जो कॉपियों पे मैंने लिख कर बताया है, वो आपको वीडियो मिल जाएंगे। ओके, बाकी देखिएगा यहाँ पर हम क्वेश्चन कैसे करेंगे। एक 225 का जो अंडर रूट होता है, जो स्क्वायर रूट होता है, वो होता है आपका 15 का, ठीक है। आपको जब भी इस क्वेश्चन करना हो तो पीछे से ही करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर हम करेंगे तो 15 आएगा, ओके, प्लस एक सौ चौवन आपको है, एक सौ चौवन लिखा है तो एक सौ चौवन और पंद्रह आप प्लस प्लस करेंगे तो आपके पास कितना मिलेगा, वन सिक्सटी नाइन मिलेगा। किसका स्क्वायर रूट है, ये तेरह का स्क्वायर रूट है, तो यहाँ पर तेरह का स्क्वायर रूट हो गया। ये कितने का है, ये तेरह का स्क्वायर रूट है। ओके, अब एक सौ आठ, ओके कितना है भाई, एक सौ आठ और कितना है आपके पास, तेरह है। एक सौ आठ और तेरह को आप क्या कर लीजिए, प्लस कर दीजिए, कितना आठ, और यहाँ पर ग्यारह, एक आएगा, यहाँ पर एक आएगा, यहाँ पर दो, एक सौ इक्कीस। अच्छा ये भी अंडर रूट में है, अभी देखिएगा। ओके, अभी एक सौ इक्कीस जो है किसका अंडर रूट होता है भैया, एक सौ इक्कीस ग्यारह का अंडर रूट होता है, तो मैंने ग्यारह लिख दिया यहाँ पर। ओके, अब कर दीजिए पच्चीस आगे आ रहा है तो पच्चीस में प्लस कर दीजिए, ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा छत्तीस। ओके, छत्तीस अंडर रूट में है तो ये कितना आएगा, छः बाहर आ जाएगा। ओके, और यहाँ पर कितना दिया है, दस दिया है, तो दस यहाँ पर, तो ये सोलह आ गया, सोलह अंडर रूट में है तो सोलह अंडर रूट मतलब चार का स्क्वायर रूट होगा। यहाँ पर अल्टीमेटली जो आंसर आएगा वो आएगा फोर, क्या आएगा, फोर आएगा। वेरी इजी क्वेश्चन, लेकिन आपको करना आना चाहिए। ओके, अगला क्वेश्चन दिया है point twelve into twelve minus zero point zero zero two, आपको इसका आंसर निकालना है, क्या होगा।
आप इसका इंटू डायरेक्ट इसमें कर दीजिए, ओके करेंगे आप तो क्या बारह दूनी चौबीस की चार, ओके पहले तो देखिए एक सौ चवालीस आता है, एक सौ चवालीस ही कर देंगे स्क्वायर, एक दो पॉइंट के बाद एक दो पॉइंट यानी वन पॉइंट आ गए यहाँ पर, यहाँ पर लिख दिए जीरो जीरो, जो भी आपको लिखना है वो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बाकी आप पॉइंट के बाद zero point zero zero one two, okay यहाँ पर लिख दिए, इनको हटा दीजिएगा, ये आठ बचेंगे, यहाँ पर कितना नौ में से यहाँ पर भी आठ बचेंगे, यहाँ पर तीन में से सात, यहाँ पर सात बचेंगे, मतलब यहाँ पर सात, ओके सॉरी यहाँ पर आ, सात नहीं बचेंगे, यहाँ पर कितना आएगा भाई, यहाँ पर तीन आएगा, ओके यहाँ पर तीन आएगा, यहाँ पर चार आएगा और यहाँ पर कितना point one, one point four three eight eight आएगा, ये आएगा ऑप्शन नंबर वन में, ओके थर्ड में सॉरी। ओके चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया आपको, देखिएगा क्वेश्चन दिया है आपको, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपको पांच कुर्सियों और दो मेजों की कीमत तीन तेरह सौ पचास रुपये है। यदि दो कुर्सियों की लागत एक मेज के बराबर होती है तो एक कुर्सी और एक मेज की कुल कीमत क्या है। तो देखिए इसे दो तरीके से कर सकते हैं, लेकिन मैं अपने तरीके से करना सिखाऊंगा इसे, बाकी आप किसी भी तरीके से करें कोई दिक्कत नहीं। पांच कुर्सी दी हुई है आपको और दो मेज दी हुई है आपको, ठीक है। इसकी कुल जो टोटल है, जो लागत है वो कीमत है तेरह सौ पचास रुपये, लागत है या नहीं है वो छोड़िए, ठीक है। तो आपसे बोला क्या है, अगले ही पल में यदि दो कुर्सियाँ, ओके दो कुर्सियों की लागत एक मेज के बराबर, दो कुर्सियों की लागत जो है एक मेज के बराबर है, एक मेज के बराबर है, तो मैं यहाँ से क्या चीज़ निकालूंगा, मैं यहाँ से रेशो निकालूंगा किसका, कुर्सी और आपके मेज का। तो यहाँ से कुर्सी और मेज का मैं रेशो निकालूंगा, के अपॉन एम निकालूंगा, तो मेरे पास यहाँ पर वन आएगा के के लिए और एम के लिए दो आएगा, यानी मेज के लिए। और यहाँ पर टोटल मेरे पास दिया हुआ है तेरह सौ पचास और यहाँ पर मेरे पास टोटल जो रेशो दिया है वो तीन रेशो आ गया है, यानी तेरह तीन का भाग कर मैं इसमें दूंगा तो मुझे यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक कुर्सी और एक मेज की जो वैल्यू है वो आ जाएगी, एक कुर्सी एक मेज की वैल्यू आ जाएगी। तो हम यहाँ से इस प्रकार से इसे निकाल सकते हैं। बाकी बड़ा आप आ, कुछ और करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। तो देखेंगे तीन का भाग लाएंगे, कोई एक ये रेशो है एक ये रेशो, हमें पूछा दोनों का ही है, हमसे क्या पूछा है, ओके तो एक कुर्सी और एक मेज का पूछा है, तो एक कुर्सी हो गई आपकी और एक मेज हो गई, तो इन दोनों की जो रेशो वैल्यू है वो टोटल मिलाकर तीन हो जाती है। तो तीन का भाग दे देते हैं, तीन चौक बारह, एक बचेगा, तीन पंजे पंद्रह और यहाँ पर जीरो बची, साढ़े चार सौ आपका आंसर आएगा। ओके साढ़े चार सौ ऑप्शन नंबर वन में। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है।
सुधीर और मदन एक की वर्तमान आयु के बीच का अनुपात चार पाँच दिया है, पाँच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात पाँच छः हो गया है, तो सुधीर की वर्तमान आयु क्या है वो पूछी है। सुधीर हो गए आपके और एक मदन हो गए, ठीक है, उनकी अभी जो वर्तमान आयु का अनुपात दिया है वो चार पाँच दिया है। ओके, पाँच वर्ष बाद की बात हो रही है तो उनका अनुपात पाँच और छः हो गया है। ओके, इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे तो एक वर्ष का डिफरेंस एक वर्ष बराबर पाँच के बराबर है। तो सुधीर की वर्तमान आयु पूछी है, सुधीर की वर्तमान आयु पाँच के साथ में चार का इंटू करेंगे तो बीस आ जाएगा। यही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू में। ठीक है, चलिए तो देखिएगा ये वाली शिफ्ट हमारी ख़त्म हो गई है, अब अगली शिफ्ट चालू हो रही है, उसको ध्यान से देखिएगा। तो हमारी छब्बीस की सेकंड शिफ्ट देखिएगा क्या है, छब्बीस ही यहाँ पर लिखा, छब्बीस की सेकंड शिफ्ट। ओके, तो यहाँ पर पहले ही क्वेश्चन जो है आपका किस क्या दिया है, CALANDER का क्वेश्चन दिया है, यानी कि एक क्वेश्चन जो है हमेशा आ रहा था आपका कौन सा, जो आपका reasoning वाला है। ओके, तो reasoning वाले में पहले क्वेश्चन का क्या दिया, यदि दो हज़ार में दो हज़ार में नव वर्ष मंगलवार को पड़ा था तो छब्बीस जनवरी दो हज़ार चार को कौन सा दिन पड़ेगा, ये क्वेश्चन पूछा है। तो पहली चीज़ देखिए, छब एक जनवरी एक जैन दो हज़ार दो को अगर हम बात करें, दो हज़ार दो की बात करें तो मंगलवार था, क्या था मेरा, मंगलवार था। ओके, अब उसने बोला क्या है, दो हज़ार तीन में पूरा करूं, ठीक है, सॉरी दो हज़ार तीन में पूरा करूं और दो हज़ार चार में मैं पहुंचूं और दो हज़ार चार में पहुंचूं और कब तक पहुंचूं मैं, चार में छब्बीस जनवरी तक पहुंचना है मुझे। ओके, अब एक चीज़ बताइएगा मुझे, दो हज़ार चार जो एक लीप वर्ष है, क्या एक लीप वर्ष है, दो हज़ार तीन भी एक लीप वर्ष नहीं है, दो हज़ार दो भी एक लीप वर्ष नहीं है। तो जब भी अगर लीप वर्ष नहीं होता है, ओके, तो हमारे पास हम अगले वर्ष में जाते हैं तो दिन एक दिन प्लस हो जाता है, हर एक दिन में एक साल के बाद एक दिन प्लस हो जाता है। ओके, तो दो हज़ार से दो हज़ार तीन में आएंगे तो एक दिन प्लस हो जाएंगे, मंगलवार का क्या हो जाएगा, मंगलवार में एक दिन प्लस हो जाएगा। ठीक है, अब अगर दो हज़ार तीन से दो हज़ार चार में आएगा, ये क्या एक लीप वर्ष है। अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, लीप वर्ष स्टार्ट कब होता है, जब फरवरी स्टार्ट होती है, वो भी अट्ठाईस फरवरी के बाद में आपको आता है। ओके, लीप वर्ष यानी उनतीस फरवरी आती है तब। ओके, तो यहाँ पर तो हम जनवरी में जा रहे हैं, ना कि फरवरी में आ रहे हैं। लीप वर्ष जो लीप का महीना जो है स्टार्ट फरवरी हुआ ही नहीं है, तो यहाँ पर भी हमारे पास दो ही दिन प्लस होंगे। ओके, सॉरी सॉरी एक ही दिन प्लस होगा, यानी कि आपके पास मंगलवार से एक तो बुधवार और एक गुरुवार, यानी कि हम जो है एक जनवरी एक जनवरी दो हज़ार चार में आ गए हैं और ये जो दिन है वो होगा मंगलवार, बुधवार और गुरुवार। क्या हो गया हमारे पास, यह दिन होगा गुरुवार, लेकिन हमें जाना कहाँ तक है, छब्बीस जनवरी तक जाना है। ओके, एक दिन हो चुका है हमारा, इसमें से एक दिन घटाएंगे तो 25 दिन और आ जाएंगे। 25 दिन का भाग लगाइएगा 7 में, किसका 7 में, तो सात तीन इक्कीस, कितना सात तीन इक्कीस, सात तीन सात चौक अट्ठाईस करेंगे ज़्यादा होगा, सात तीन इक्कीस, यानी कि आपके पास कितना बचा 4, आपके पास क्या बचे 4, आपके पास विषम दिन बचे, यानी 4 आपका शेषफल बचा। गुरुवार से आप 4 दिन प्लस करिए तो गुरुवार से शुक्रवार, शनिवार, इतवार और सोमवार, तो ये आपको मिल जाएगा सोमवार। ओके, तो 26 जनवरी 2004 को क्या होगा, सोमवार का दिन होगा। ओके, तो ऑप्शन में क्या दिया है, 1 दिया है, क्योंकि आप गुरु में 4 दिन प्लस कर लीजिए, ये भी आपको ध्यान दीजिएगा सोमवार ही देगा, क्योंकि गुरु कितना होता है, तो गुरु जो है आपका देखिए सोमवार, मंगल, बुध, गुरु, गुरु भी 4 है यहाँ पर। ओके, यहाँ पर 4 है, 4 4 8, अगर आप 8 को काटेंगे 7 से तो 1 ही आएगा, 1 क्या होता है, एक सोमवार होता है, ऑप्शन नंबर 1। ओके, ये भी आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा। ओके, चले अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया है, सूत्र दिया है आपका B E R T X, ये इस प्रकार का दिया है, ध्यान दीजिएगा ये जो है 10 बार पुनरावृत्ति होता है। चरण 1 में विषम स्थान पर स्थित अक्षरों को हटाया जाता है और चरण 2 में फिर से विषम स्थानों को हटाया जाता है, हटाया हटाया जाता है, और ऐसा तब तक करते हैं जब तक एक शेष, एक अक्षर शेष ना बच जाए। ओके, तो देखेंगे बी दिया है, एक दिया, ई दिया है, एक दिया आर, फिर उसको टी दिया है, फिर उसके बाद ई दिया है, फिर उसके बाद एक्स दिया है। इनको आपको विषम स्थान को काटते चलना है, पहला विषम स्थान, दूसरा, ओके, तीसरा, ये काट दिया। बचा हमारे पास क्या बचा, हमारे पास ई बचा है, ओके, टी बचा है और एक्स बचा है। तो 1 को हटा दिया, इसको भी हटा दिया, तो बचा है टी यही। ओके, क्या बचा है हमारे पास, टी बचेगा भाई, तो टी बचेगा हमारे पास। यहाँ पर ई कैसे बच गया, ये तो बात, ये तो गलत बात है भाई, हमने कुछ गलती कराई है। V E R T E X, यही तो है, यही है हमारे पास, टी आएगा भाई, क्वेश्चन में टी आएगा, ऑप्शन नंबर टी आएगा भाई। ओके, देखिए एक चीज़ हमने एक पहले से स्टार्टिंग से कर लेते हैं भाई। ओके, विषम स्थानों को हटाना है, पहला, दूसरा छोड़ा, तीसरा काट दिया, चौथा छोड़ा, पांचवा काट दिया। ओके, तो ई बचा हमारे पास और टी बचा और फिर उसका एक्स बचा। ओके, तो उसने क्या बोला था हमसे, फिर देखिए 2 में फिर सभी विषम स्थानों को अक्षरों को हटाएं। विषम स्थान मतलब ये वाला विषम स्थान हो गया पहला, और तीसरा विषम स्थान हो गया, तो बचा क्या, टी तो बचेगा हमारे पास, तो ये टी बच गया। बाकी आप देख लेंगे इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है। V E R T E X, ये तो बिल्कुल ई, ई एक्स बिल्कुल सही लिखा है, टी ही बचेगा भाई। ओके, तो इसी प्रकार करना है। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन दिया है आपको, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को बताना है यहाँ पर 2 1 2 1 2 1 2 1 कितने बार लिखा है, 1 2 3 4 5 6 बार, 6 बार 21 लिखा है, फिर एक एक दो बार, एक बार एक लिखा है, फिर 1 2 3 4 5, पाँच बार लिखा है 12, फिर 11 लिखा है। ओके, तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन पूछ रहा है कि न्यूनतम पद आपको ढूंढना है, न्यूनतम इसकी भिन्न आपको ढूंढनी है, तो कैसे बताओगे कि न्यूनतम भिन्न कैसी होगी? तो आप एक काम करेंगे, तो 21 लिख लीजिए पहले। 21 कितनी बार है आपके? 6, 1 2 3 4 5 और यहाँ पर 1 2 3 4 5 6, ओके ये कितनी बार है? ये यहाँ पर एक, यहाँ पर इसको 7, ओके ये इस बार है, ओके और 0 है लास्ट में, ठीक है, ओके 27 नहीं भाई, एक, एक, एक है ये। फिर 11 लिख लीजिएगा। फिर यहाँ पर कितनी बार है ये? ये है आपका 1 2 3 4 5, 5 बार है, ओके दोबारा भी 5 बार है, 2 3 बार, 4 बार और ये 5 बार और फिर से डबल वन दिया है, ओके। तो आप एक चीज़ देखिएगा, इन दोनों को मैं जोड़ूँ, यहाँ से जोड़ूँ 1 2 3 और तीन एकम तीन छः तीन ये छः बार दिया है, तो ये 18 यहाँ पर मुझे मिल जाएगा और यहाँ पर भी नीचे देखेंगे तो 18 मिल जाएगा। अब ये 18 जो है याद रखेंगे ये 3 और 6 से विभाजित होगा। किससे? 3 और 6 से विभाजित होगा। 18 जो है हमें क्या मिल गया? 3 और 6 से विभाजित होगा। तो 3 से विभाजित अगर हम करते हैं, किसको करते हैं? 21 को हम 3 से विभाजित करते हैं और यहाँ पर नीचे 12 को भी हम 3 से विभाजित करते हैं, तो हमारे पास क्या क्या बचेगा वो एक चीज़ आप देखिएगा। 3 से विभाजित करेंगे हम इससे तो यहाँ पर तीन सत्ते इक्कीस, ओके दो में नहीं जाएगा 0 आएगा, तीन सत्ते इक्कीस दो में नहीं आएगा एक जीरो आएगा, तीन सत्ते इक्कीस दो में नहीं आएगा एक जीरो आएगा। तो यहाँ पर करते जाएंगे तो एक, एक दो, एक, एक, देखिए एक दो, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, छः पेयर फिर से जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और छः पेयर फिर से आ जाएंगे हमारे पास, ओके। फिर से इसमें काट, इसमें भाग लगाएंगे तीन का, तीन तिरका नौ, ओके बचेगा कितना, यहाँ पर बचेंगे दो, ओके और तीन सत्ते इक्कीस, ओके इसी प्रकार चलते आएंगे तो फिर से हमारे पास एक दो तीन चार पाँच पेयर बन जाएंगे। तो यहाँ पर दो पेयर, तीन चार, ये पाँच पेयर बन गए। कितने बच गए? पाँच पेयर हमारे पास बच गए। अब यहाँ पर एक सत्तर का एक बात बताइए, सत्तर सत्तर में अगर हम भाग लगाएं, सत्तर सत्तर में अगर ये सत्तर का भाग लगाएं, इस पूरे में सत्तर सत्तर में वो सत्तर का भाग लगाएं तो क्या बचेगा हमारे पास? दस जो आएगा वो कितने बार आएगा? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, छः बार दस आएगा, ओके छः बार दस आ गया, ओके। और इसमें भी अगर मैं सैंतीस में भाग लगाऊं इसमें तो यहाँ पर भी छः बार दस आएगा, यानी कि ये दस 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 जो है छः बार जो आ रहा है वो एक कॉमन वैल्यू आ रही है। तो मेरे पास जब ये कॉमन वैल्यू आ रही है, क्या आ रहा है मेरे पास, ये कॉमन वैल्यू आ रही है, तो मेरे पास दस का कोई मतलब ही नहीं रहेगा, दस एक दूसरे से कट जाएगा, ओके। तो यहाँ पर हमारे पास बचेगा क्या? बचेगा हमारे पास एक सौ सत्तर बचेगा, एक बचेगा सैंतीस, यही हमारा आंसर होगा सत्तर बटे सैंतीस। आंसर क्या है? सत्तर बटे सैंतीस, ऑप्शन नंबर थर्ड में, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, क्वेश्चन दिया एक्स की x cube plus two x square minus five x minus six को एक्स का मान आपको निकालना है, एक्स का मान क्या होगा। तो बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन में से रख दीजिए, जब तक रखिए जब तक जीरो ये हो ना जाए, ओके। तो ऑप्शन ए में से रखते हैं, वन में से एक्स की वैल्यू रखी तो ये ज़ीरो हो गया, यहाँ पर रखा तो यहाँ पर भी रखेंगे तो भी ज़ीरो हो जाएगा हमारा, यहाँ पर भी रखेंगे तो भी ज़ीरो हो जाएगा। माइनस का छः क्या ये इसके बराबर है? बिल्कुल नहीं है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। ओके, तो एक रख दीजिए, एक रखेंगे तो यहाँ पर एक होगा, यहाँ पर होगा प्लस का टू होगा, माइनस का फाइव होगा, प्लस सॉरी माइनस का यहाँ पर भी सिक्स होगा, और यहाँ पर देखेंगे तीन होगा यहाँ पर, और यहाँ पर कितना है ये ग्यारह हो गया। क्या यहाँ पर ज़ीरो मिल रहा है? क्या नहीं मिल रहा है, जब तक करना है तक ज़ीरो नहीं मिल रहा। ओके, तो माइनस का वन यहाँ पर क्यों करेंगे, माइनस का वन, यहाँ पर प्लस का कितना आएगा टू आएगा, यहाँ पर प्लस और plus minus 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 plus हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, और माइनस का छः है। ओके, तो छः और एक ये सात हो गए, माइनस माइनस के सेवन हो गए और प्लस के सेवन हो गया, और बराबर ज़ीरो है ही हमारा चल ही रहा है ये वाला ज़ीरो, तो ये जो है इससे कट गया, तो ये ज़ीरो बराबर ज़ीरो, यानी कि x की वैल्यू जो है माइनस वन आएगा, टू को हमें चेक करने की ज़रूरत है ही नहीं। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, इसको दो तरीके से करके दिखाऊंगा मैं, बाकी एक तो आपको मेथड से करके दिखाऊंगा और मेथड नहीं आता है मतलब आपको फॉर्मूला नहीं आता है उसके बाद ही मैं आपको फॉर्मूले के विदाउट ही बचाऊँ बताऊंगा। ठीक है, क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन को मैं इसे जूम कर देता हूँ। मान लीजिए आपका एंगल दिया है, एंगल दिया है ए बी सी में, जो बी एंगल है वो है पचास डिग्री। ओके, ए डी आपकी बात हो रही है ए से डी तक और सी से डी तक ये बात हो रही है। क्रमशः कोण ये आपका कह दिया है बी ए सी और बी सी ए क्या है, कोण अर्धक है। कोण अर्धक का मतलब होता है, मान लीजिए कोण बना दिया मैंने ये वाला, ठीक है, तो ये कोण अर्धक का मतलब ये मान लीजिए मान लीजिए ये पचास डिग्री का है, ये भी पचास डिग्री का है, ये मान साठ डिग्री का मान लिया, ये भी साठ डिग्री है। कोण अर्धक का मतलब होता है ये इन दोनों क्या करेगा, समद्विभाजित करेगा, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का कोण जो होगा ये वाला कोण भी तीस में हो जाएगा, ये वाला कोण तीस में हो जाएगा, ये वाला भी कोण तीस में हो जाएगा, ओके, ये वाला कोण भी तीस में हो जाएगा। समद्विभाजित का मतलब सम अर्ध, अर्धक का मतलब क्या है, कोई एक चीज़ को वो क्या कर दे, दो भागों में अलग अलग कर दे। ओके, तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई होगी। वो पूछ क्या रहा है, पूछ आपसे रहा है कोण ए डी सी पूछ रहा है, यानी कि डी का मान पूछ रहा है। तो उसको दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहला तरीका तो ये होता है, जब भी आपको इस प्रकार का त्रिभुज दिया हो, ओके, और आपसे बोला हो कि जो अगर जो मेरा पास ये वाला वैल्यू है, ये वाला जो वैल्यू यानी कि बी वाला जो वैल्यू है, कोण बी जो है मेरे को दिया हुआ है, ओके, और मुझे इसके जस्ट सामने वाली वैल्यू निकालनी है, क्या निकालनी, सामने वाली वैल्यू निकालनी है, और ये जो है कोण अर्धक जो इसका जो ये वाले जो पैर हो, ये वाले ये जो हैं, ये वाले ये क्या है कोण अर्धक हों, तो मेरे पास जो वैल्यू, मेरे पास जो फॉर्मूला होता है कोण अर्धक निकालने का, यानी कि कोण डी को निकालने का, वो मेरा क्या होता है, वह होता है नाइन्टी प्लस आपको जो भी कोण दिया गया है ऊपर, तो मैं जो दिया गया है क्या दिया गया है, कोण बी दिया गया है मेरे पास, उसका डिवाइड बाय टू। ओके, तो ये पच्चीस हो गया मेरे पास, ओके, ये मेरे पास नब्बे था ही यहाँ पर मेरे पास, ओके, प्लस करेंगे तो पाँच और यहाँ पर ग्यारह यानी एक सौ पंद्रह। कोण डी जो है मेरे पास कितना आ गया, एक सौ पंद्रह आ गया। या तो ओके ये या तो आप ऐसे निकाल लीजिए, देखिएगा इसका आंसर एक सौ पंद्रह ही होगा, नीचे एक सौ पंद्रह। ओके, या तो आप <clears throat> ऐसे निकाल लीजिए, या फिर आपको याद नहीं हो, क्वेश्चन याद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी मैं आपको सेकंड मेथड से आपको दिखाता हूँ कैसे निकालेंगे। पहले एक चीज़ बताइएगा, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी है तो मुझे पता है पहले कोण का मान कितना है पचास है, दूसरे कोण का मान नहीं पता है मुझे, तीसरे कोण का मान भी नहीं पता। अब तीसरे कोण का मान जो होगा वो क्या होगा, वो होगा एक सौ अस्सी माइनस पचास। दोनों कोणों का जो मेरे पास बचे हैं वो कोण जो है एक सौ बाईस दो बचे हैं मेरे पास, वो इससे माइनस होगा, ये होगा एक सौ तीस। ओके, क्या होगा एक सौ तीस। अब इनने ये भी बोला है कि ये वाला जो कोण है, डी वाला जो कोण है, इनको दो अर्धक यानी कि दोनों समान समान जो है वैल्यू में बांट देते हैं। तो दोनों समान समान वैल्यू में बांट देते हैं, यानी कि इसको काटूंगा तो सिक्सटी फाइव और ये भी सिक्सटी फाइव, ठीक है। यानी कि ये वाला जो वैल्यू है मेरे पास क्या आ गया है, ये वाला पूरा वैल्यू, ये वाला जो पूरा वैल्यू वो सिक्सटी फाइव और ये भी सिक्सटी फाइव आ गया। ये पूरा वैल्यू की बात हो रही है, ये सिक्सटी फाइव, ये सिक्सटी फाइव आ गया और ये हमारा पाँच दिया ही हुआ है, ठीक है, ये आ गया। अब आपसे पूछा क्या है, मुझसे तो पूछा ये वाला है भैया, मुझसे ये नहीं पूछा कि ये सिक्सटी फाइव, मुझसे पूछा है ये वाला, ये वाला पूछा है, ये अंदर वाला, ना कि पूरा पूछा है। मैंने कहा भाई कोई दिक्कत नहीं है, हम अंदर वाला भी निकाल लेंगे। कैसे निकाल लेंगे कि बताइएगा मुझे कि ये दिया है टोटल सिक्सटी फाइव, इसका आधा कर लीजिए, टोटल सिक्सटी फाइव इसका आधा कर लीजिए, इन दोनों का आधा करेंगे तो ये जो वैल्यू है इन दोनों की, ये आगे अंदर वाली है वो सिक्सटी फाइव के बराबर आएगी कि नहीं आएगी? आएगी भाई, मेरी सिक्सटी फाइव के बराबर आएगी। और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सी एक सौ अस्सी होता है, दो एंगलों की वैल्यू सिक्सटी फाइव आ गई है, तीसरे की निकाल लीजिएगा पाँच आएगी, सात में से एक गया और एक ही गया, एक सौ पंद्रह आएगा। तो यहाँ पर एक सौ पंद्रह आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल सिंपल था। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन दिया है one forty nine plus three, okay ये दिया है, तो इसको करना है हमें और इसको करके दिखाना है भाई कैसे आएगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए वन फोर्टी नाइन दिया है, ओके ये दिया है, इसको आप ऐसे कर लीजिएगा तो ये one by one by two हो गया और माइनस दिया है two plus one by two. आप एक चीज़ बताइएगा, मेरे तीन में से मेरे दो चले गए तो मेरे पास एक बचेगा और ये एक बचेगा प्लस का वन फोर्टी नाइन मेरे पास है तो वन फिफ्टी बचेगा या नहीं बचेगा? वन फिफ्टी हो जाएगा नहीं जाएगा? बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। बाकी चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं आप, ऐसे भी कर सकते हैं।
आपको क्या करना है, ओके, इसका प्लस इसमें कर देना है, इसका प्लस इसमें कर देना है, तो ये हो जाएंगे आपके कितने ऊपर के, ये तीन दूनी कितना छः और एक सात, ओके, तीन दूनी चार एक पाँच, ठीक है, पाँच हो जाएंगे, पाँच माइनस आपका दो, पाँच माइनस आपका चार हो जाएगा, बटे में आपका यहाँ पर आ जाएगा, तो ये भी काटेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक मिल जाएगा, और यहाँ से आप काटेंगे तो यहाँ से आपको वन प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये भी आप इस प्रकार कर सकते हैं। एक सौ पचास आ गया आंसर हमारा। चले आगे अगला क्वेश्चन है उन्नीस चौबीस अठारह दस उनचालीस का जो है क्या करना हमें एवरेज बताना है, तो इसका एवरेज बता दीजिए जल्दी से, आंसर कमेंट कर दीजिएगा, इसका एवरेज क्या होगा कमेंट कर दीजिएगा। ओके, तो इन सबको जोड़ेंगे, उन नौ ये हो गया आपका कितना सत्रह, सत्रह और इक्कीस, इक्कीस यहाँ पर क्या हो गया इक्कीस, ये हो गया तीस की जीरो, तीन और तीन छः, एक सात, एक आठ, एक नौ दस और दस और एक ग्यारह, एक सौ दस, पाँच का भाग लाएंगे, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी दिया है दो पाँच दस, ठीक है, ऑप्शन बाईस। ओके, चलिए आगे अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक समद्विबाहु कोण के दो कोणों का मान सत्तर, दो कोणों का मान सत्तर डिग्री और एक्स डिग्री है, तो एक्स के तीन संभावित मानों का योग क्या होगा? तीन संभावित मानों का योग। देखिए समद्विभाजक मतलब कि समद्विबाहु जिसकी दो भुजाएं कैसी हों, समान हो। जब दो भुजाएं समान हो तो दो एंगल भी समान होते हैं। <clears throat> दो भुजाएं समान हो आमने सामने की तो दो एंगल भी समान होते हैं। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिए, एक एंगल तो सत्तर दिया है, एक एंगल एक्स डिग्री दिया है, तो एक एंगल मैंने माना बाई डिग्री मान लेता हूँ। बाई डिग्री क्यों मानता हूँ मैं? अगर मुझे सत्तर दिया हुआ ये वाला, ये समद्विभाजक है और ये भी दोनों बराबर है, तो ये एंगल भी एक्स ही होगा। क्या होगा? एक्स ही होगा, याद रखेंगे, ठीक है। एक चीज़, अब मैं पहले वाले जो है इसमें जाता हूँ, पहला वाला जो है मैं मतलब एक केस में जाता हूँ। पहला केस मेरा क्या हो सकता है? पहला केस ये हो सकता है कि मेरे पास जो तीनों कोणों का योग होता है वो एक सौ अस्सी होता है, इसमें मैं सत्तर घटाता हूँ। अगर मैं सत्तर घटाता हूँ तो मुझे मिलता है एक सौ दस। क्या मिलता है? एक सौ दस। और मैंने बोला कि मेरा जो त्रिकोण है उनकी दोनों भुजाओं का जो बराबर बराबर जो है उसमें बांट देता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि ये समद्विभाजक है, तो क्या होगा पचपन। पहला केस मेरा पचपन, पहला केस आ गया मेरा पचपन। सेकंड केस में बोलता हूँ कि अगर मेरा जो मेरा जो एंगल है, दो एंगल मेरे सत्तर के हो जाएं, दो एंगल कितने को हो जाए, दो एंगल सत्तर के हो जाए, एक एंगल कितने का हो जाए, एक का हो जाए, इन दोनों को प्लस करूंगा तो एक सौ चालीस हो जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा। एक सौ चालीस में से मैं एक सौ अस्सी में से एक सौ चालीस माइनस करूंगा तो x बराबर मेरे पास कितना मिल जाएगा, x बराबर मेरे पास चालीस मिल जाएगा। पहला केस। दूसरा केस ये हो गया, अगर मैंने ये बोला कि मेरा जो तीसरा एंगल होगा, पहला एंगल सत्तर हो गया, दूसरा एंगल भी सत्तर हो गया और तीसरा एंगल मैंने बोला चालीस हो गया, तो क्या है, यानी कि पहले बार तो पचपन ले लिया, दूसरी बार चालीस ले लिया, तीसरी बार मैं सत्तर ले लेता हूँ, तो मेरे पास तीन संभावना ऐसी बन जाएंगी जिनसे क्या है मैं समद्विभाजक त्रिकोण बना सकता हूँ। अब उसने बोला इन तीनों को प्लस कर दीजिए, भैया प्लस कर देते हैं, सत्तर और आपका चालीस एक सौ दस, ओके एक सौ दस और पचपन को प्लस कर दीजिए तो ये होगा एक सौ पैंसठ। तो यहाँ पर आंसर देख लीजिएगा एक सौ पैंसठ आ गया ऑप्शन नंबर फोर में। ओके चलो आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया है two five four six A two बारह से पहुँचे, तो ए का मान क्या है, ए का मान क्या है। ए के मान के लिए कुछ नहीं करना है, ज़्यादातर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ट्वेल्व का अगर आप करेंगे एक तो आप तीन चौक बारह इससे ले सकते हैं, ओके एक छः दूनी बारह इससे ले सकते हैं। अब एक चीज़ देखिए तीन का आपको अगर यहाँ पर एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो मिल रहा है, सॉरी चार मिल रहा है, चार को आप ऐसे लिख सकते हैं क्या, मैं तो लिख सकता हूँ भाई चार को टू इंटू टू, यानी कि तीन की विभाज्यता का रूल हमें देखना पड़ेगा और दो की लिखना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए मैं टू इंटू थ्री लिख सकता हूँ, छः को लिख बिल्कुल लिख सकता हूँ, तीन की विभाज्यता का रूल देखना पड़ेगा और दो की लिखना, दो की देखना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली हमें दो और तीन की विभाज्यता का रूल देखना है, इस पर जो हमें संख्या दी है, सिंपल ही चीज़। संख्या क्या दी है, टू दिया है, फाइव दिया है, फोर दिया है, सिक्स दिया है, ए दिया है और टू दिया है। टू की विभाज्यता का रूल ये कहता है जो इकाई का अंक हो वे सम होना चाहिए, सम है, दो है तो दो से कट जाएगा, बिल्कुल ईजी था ये वाला हमारा दो की इकाई, दो का तो हमारा रूल हो गया। अब तीन का देखते हैं, तीन में क्या होता है, पहले तो ये तीन से जो भी कट रहा है उसको हटा दीजिए, इसे कट रहा है तीन से, चार और पाँच भी कट रहा है दो से, तो ये दो बचा हमारे पास, प्लस का दो बचा हमारे पास, ये ए बचा, दो और दो होता है चार, ओके तो चार प्लस ए इसमें हो गया, ओके। अब इसमें हम ए की जगह पर क्या रखें कि ये कट जाए वो, तो हमारे पास ए की जगह पाँच रख सकते हैं, यहाँ गया चार, यहाँ गया नौ हो जाएगा, तो ये तीन से डिवाइड हो जाएगा, तो कि हमारा आंसर होगा ए की वैल्यू हो जाएगी पाँच, ऑप्शन आएगा थर्ड। ओके चलो आगे अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर दिया हुआ है। क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन है एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य से पचास प्रतिशत अधिक पर अंकित किया गया है, यदि अंकित मूल्य दस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो वास्तविक लाभ क्या होता है। इसको दो तरीके से कर सकते हैं, चाहे तो आप फॉर्मूले से कर लीजिएगा प्लस माइनस वाले से, ओके, चाहे तो आप कैसे भी कर लीजिए, चाहे ऐसे कर लीजिएगा। देखिए एक तो पचास परसेंट हमें लाभ हुआ, फिर हमने दस परसेंट का हमने क्या करा, इसको माइनस कर दिया, और माइनस करा हम पाँच, पाँच और पचास को इंटू करेंगे तो ये आएगा, और इसका सौ में करेंगे ये आएगा, तो इसको इंटू करेंगे हटाएंगे ये चालीस आएगा, ओके, यहाँ पर आएगा पाँच, तो ये आ गया आपका कितना आ गया पैंतीस आएगा, तो पैंतीस परसेंट लाभ होगा। एक तो तरीका ये है, एक तरीका और क्या है, मैंने माना कॉस्ट प्राइस जो था मेरा सौ था, ओके, सौ था और मेरी जो मार्क प्राइस थी, ओके, जो मेरी मार्क प्राइस थी उसमें मैंने क्या करा, उसमें मैंने पचास प्रतिशत का जो है इसको अंकित किया, पचास अधिक जो अंकित किया, यानी कि मैंने सौ से मैंने कितना कर दिया, इसको डेढ़ सौ कर दिया। और मैंने जो सेलिंग प्राइस है उस पर कितना छूट दे दी भैया, दस परसेंट की छूट दे दी। जो सेलिंग प्राइस है मैंने दस परसेंट की छूट दी है भाई इस पर, तो ये दस परसेंट कितना, एक सौ पचास का दस परसेंट था आपका पंद्रह, तो पंद्रह इसमें से घटाएंगे तो मेरे पास हो जाएगा एक सौ पैंतीस, तो यहाँ पर आएगा एक सौ पैंतीस। तो मुझसे पूछा क्या है कि भैया बताएं अब लाभ कितना प्रतिशत, सौ से कितना हो गया मेरा एक सौ पैंतीस, यानी थर्टी फाइव परसेंट का मुझे लाभ हो गया। तो आप दोनों तरीके से निकाल सकते हैं, आपके पास फॉर्मूला है लगा सकते हैं, नहीं है तो आप अपना दिमाग लगा कर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, चले आगे अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गगन तीस मिनट में भूरे कागजों से अपनी कॉपियों को आवर्त बना सकता है, छः मिनट में उसने कार्य का कितना प्रतिशत जो है किया होगा। ये छोटा सा क्वेश्चन है लेकिन ये घुमाता बहुत है ऐसे प्रकार के क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपने तीस मिनट में भूरे कागज़ों की अपनी कॉपियों को आवर्त करा है और छः मिनट में उसने कार्य का कितना प्रतिशत किया होगा। अब मैं ये बोलता हूँ, एक मिनट में कोई व्यक्ति, एक मिनट में अगर कोई व्यक्ति एक काम कर रहा है, ओके, तो तीस मिनट में व्यक्ति कितना कर रहा होगा, तीस मिनट में व्यक्ति जो कर रहा होगा वो तीस काम कर रहा होगा, तीस काम कर रहा होगा, कर रहा होगा कि नहीं कर रहा होगा। अब मुझसे ये पूछ रहा है वो कि इस पूरे तीस काम को वो छः मिनट में करता है तो वो उसका कितना प्रतिशत कर लेता है। इस पूरे तीस काम को वो छः मिनट में कर रहा है तो उसका कितना प्रतिशत वो भाग काम कर रहा है। जीरो से मैंने जीरो को काटा, तीन से मैंने इसको काटा, तीन दूनी छः, यहाँ पर आएगा वो इसका बीस प्रतिशत काम कर रहा होगा छः मिनट में। छः मिनट में कितना, इसका बीस प्रतिशत काम कर रहा होगा, तो आंसर आएगा फोर्थ ऑप्शन ट्वेंटी। ओके, चले अगले क्वेश्चन, एक वस्तु को क्रय मूल्य से पचास प्रतिशत अधिक पर अंकित किया गया, दुकानदार अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत छूट देता है, तो अंतिम लाभ क्या प्रतिशत। बहुत इजी क्वेश्चन, पिछला वाला आई थिंक ये वाला क्वेश्चन हमारा जो है सेम क्वेश्चन था इससे पहले जो था हमारा ये वाला क्वेश्चन है ना, हाँ ये वाला क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन, ये जो है आर्टिकल वाला क्वेश्चन है पचास। ओके, ये वाला same question, easy same as it is question रख दिया उसने, कुछ नहीं है वही है। पचास पहले लाभ हुआ मन हमने करा, पचास फिर माइनस कर दिया, फिर पाँच सौ यहाँ पर आ गया। ओके, फिर यहाँ पर सौ करा हमने, फिर से ये जीरो से जीरो काट दिया, ये आ गया आपका चालीस और यहाँ पर माइनस का पाँच, ये पैंतीस बचेगा। ठीक है, पैंतीस परसेंट आप, बिल्कुल सिंपल है, इससे पहले वाला क्वेश्चन कराया था वही है। ओके, चलिए।
दो सिक्कों को एक बार उछाला गया, दोनों के शिखर अपने आने की प्रायिकता क्या है? शिखर मतलब हेड आना चाहिए। मेरे पास सपोज that दो सिक्के हैं, पहला सिक्का ये रहा, दूसरा सिक्का ये रहा, ओके। एक सिक्के में एक तो या तो हेड होता है या तो टेल होता है, या तो हेड होता है या तो टेल होता है, ओके। अब एक चीज़ बताइएगा मुझे, अगर एक प्रायिकता को दो चीज़ों की प्रायिकता को निकालने के लिए मैंने क्या बोला था, पहले तो एक की प्रायिकता निकालिए फिर इंटू कर दिए, दूसरी की प्रायिकता, तो दोनों की प्रायिकता जो है एक साथ निकल जाएगी। तो मैं एक तो इस तर, एक इस प्रकार से निकाल देता हूँ आप लोगों के लिए इजी वे में, फिर उसको आपको हार्ड वे में जब आपको कभी समझ में नहीं आए तो वो वे भी आप चूज़ कर सकते हैं। तो देखिएगा हेड टेल हेड टेल दोनों में होता है, ओके। तो मुझे चाहिए, क्या चाहिए मुझे चाहिए, मेरे पास दो चीज़ें हैं, दो टोटल प्रायिकता कितनी है, दो हैं। मुझे चाहिए हेड, तो मेरे पास वन बाई टू इसकी प्रायिकता आएगी पहली वाले की, और मुझे इसमें भी चाहिए क्या हेड, तो ये वन बाई टू आ गई। इन दोनों को इंटू कर देता हूँ तो मेरे पास टोटल प्रायिकता आ जाएगी हेड आने की वन बाई फोर, कितनी आ गई, वन बाई फोर आ जाएगी। ये तो वन बाई फोर मेरा आंसर आ गया, बेसिक इजीली वे में हमने कर लिया। अगर ऐसे नहीं आ रहा है आपको तो आप कैसे कर सकते हैं, दो सिक्के आपके पास हैं, दो सिक्कों में से दोनों में अगर मैं बोलूँ एक बार एच और दो इस दूसरे वाले में भी एच आ जाता है। अगर मैंने दोनों सिक्कों को उछाला और दोनों सिक्कों में मैंने बोला कि इस पर भी हेड आएगा उस पर भी हेड आ गया, दोनों पे हेड आ गया, तो एक मेरा जो है एक, एक जो है मेरा प्रायिकता जो है फॉलो हो गई, ठीक है। दूसरी प्रायिकता क्या होगी, एक में टेल आ गया और एक में हेड आ गया, दो गए मेरे पास, ठीक है। फिर मैंने तीसरी बोली, तीसरी में दूसरे इसमें भी हेड आ गया, इसमें भी, इसमें भी टेल आ गया, इसमें भी टेल आ गया, तो एक में, दो में और तीन में हो गया। अब चौथी में बोलूँ कि पहले वाले में हेड आया तो दूसरे वाले में हेड आया और ये उसमें भी हेड आया, तो ये हमारे पास चार कंडीशन बन जाएंगी, ओके। कितनी बन जाएंगी, चार कंडीशन बन जाएंगी हमारे पास। और अनुकूलता यानी कि हमारे पास जो हेड आएगा वो हेड तो एक ही है हमारे पास, और चार जो है हमारे पास क्या बन गई, इसकी स्थितियाँ बन गई हैं, तो वन बाई फोर आ गया, वही हमारा आंसर था। तो ये डिफिकल्ट है जो कि मैंने बताया वो ईजी था, ओके। चले आगे बढ़ते हैं। पाँच रुपए के सिक्के और दो रुपए के सिक्कों के कितने विभिन्न संयोजन सत्ताईस देंगे, सत्ताईस देंगे। तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ट्रिकी है। पाँच रुपए के सिक्के, मैंने पाँच रुपए के सिक्के को मैंने बोल दिया फाइव एक्स, ओके, और दो रुपए के सिक्के को बोल दिया टू बाय बराबर ये सत्ताईस मुझे देगा, क्या देगा, सत्ताईस देगा। अब मुझे ऐसी वैल्यू बतानी है कि जो x और y की वैल्यू मैं रखूं तो मेरे पास सत्ताईस आ जाए, और x और y की वैल्यू जो है कितने बार सेटिस्फाई करेगी, कितने बार मतलब इनको संयोजन कर पाएंगे कि सत्ताईस आ जाए। तो मैं एक काम करता हूं कि मुझे एक चीज़ ये पता है मुझे कि अगर ये सत्ताईस यहाँ पर दिया है तो y बराबर अगर मैं यहाँ पर क्या रखता हूँ, y बराबर अगर मैं यहाँ पर वन रखता हूँ, क्या वन रखता हूँ, यानी y बराबर वन रखूँगा तो मुझे एक तो मिलेगा टू, ओके, और यहाँ पर अगर मैं कितना रखूँगा, पाँच रखूँगा, x बराबर अगर मैं पाँच रखूँगा तो यहाँ पर मिलेगा मुझे पचम पच्चीस, क्या मिलेगा पच्चीस। तो एक तो वैल्यू हमारे पास ये जाएगी ट्वेंटी सेवन। ये एक फर्स्ट जो है हमारे पास क्या आ गया, फर्स्ट कंडीशन हमारे पास ये वाली आ गई, ओके, ये वाली कंडीशन हमारे पास फर्स्ट आ गई है। एक मिनट, ओके, ठीक है, मैं इसको लिख देता हूँ। Y की वैल्यू एक बार वन रखी थी और x की वैल्यू मैंने पाँच रखी थी, तो एक बार तो ये कंडीशन हमारे पास सेटिस्फाई हो गई, ठीक है। एक बार हम क्या करते हैं, एक बार हम एक काम करते हैं, अगर हम यहाँ पर इसको रख लिया तो x की वैल्यू अगर हम चार रखेंगे तो ये बीस हो जाएगा, यहाँ पर जो इसको x की वैल्यू अगर हम चार रखेंगे तो कितना, ये ट्वेंटी हो जाएगा, और y की वैल्यू हम अगर यहाँ पर रखेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, और यहाँ पर y की वैल्यू अगर मैं चार और यहाँ पर कितना रखता हूँ, दो रखता हूँ तो ये चार हो जाएगा, तो चौबीस हो गया, नहीं, ओके। और अगर मैं यहाँ पर जो है इसको यहाँ पर सत्ताईस में से बीस को माइनस करता हूँ तो मेरे पास कितना आएगा, ये तीन आएगा, ओके सॉरी सात आएगा, तो सात यहाँ पर हो नहीं सकता कैसे भी स्थिति में, तो ये हमारा चार तो हम x की वैल्यू रख ही नहीं सकते, ओके। तो हम x की वैल्यू कितनी रख सकते हैं, x की वैल्यू मैं एक काम करता हूँ तीन रखता हूँ x की वैल्यू, तो ये तीन रखूँगा तो इसमें इंटू करूँगा तो पंद्रह हो जाएगा, ओके। और यहाँ पर जब पंद्रह आ जाएगा तो हमें ज़रूरत कितने की है, पंद्रह, और हमें कितने की ज़रूरत है, छः की ज़रूरत है, ओके। तो तीन दूनी, ओके, छः दूनी बारह, ओके, यहाँ पर आ जाएगा, तो यहाँ पर आएगा, देखिए एक तो बार तीन आ गया, एक बार छः आ गया, ओके। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह और यहाँ पर तीन दूनी छः, ओके छः, ओके छः दूनी बारह, सॉरी बारह ना, तो ये आपका कितना सत्ताईस बन जाएगा। तो एक बार सेटिस्फाई आपको इसने कर दिया, एक बार सेटिस्फाई इसने कर दिया, तो दो आपको क्या हो गई, संयुक्तता बन गई। तीसरी संयुक्तता क्या होगी, मैंने इसको वन ले लिया और इसको ग्यारह ले लिया, यानी कि पाँच आपका प्लस ग्यारह, ओके ग्यारह दूनी बाईस हो गए और आपका ये भी सत्ताईस बन जाएगा। यानी कि तीन ऐसी कंडीशन बनेंगी, एक दो और तीन कंडीशन बनेंगी जिनमें आप इस वे, इस, इस जो आपका जो, जो दिया है, मतलब जो फॉर्मूला बनाया है उसको सत्ताईस आपको मिल पाएंगे। तो ये तीन बार आपको सेटिस्फाई करेगा, ऑप्शन नंबर आएगा थर्ड, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन क्या दिया है, सिक्स प्लस अंडर रूट में सेवनटीन एवं सिक्स माइनस अंडर रूट सेवनटीन में मध्य अनुपाती इसका क्या है। तो मध्य अनुपाती समान समानुपाती आपने पढ़े होंगे, तो मैं इसके कुछ फॉर्मूले भी बताऊंगा आप लोगों के लिए। पहले मैं इस क्वेश्चन को बता देता हूँ। पहले तो मध्य अनुपाती होता क्या है, जैसे मान लीजिए एक अनुपात बी अनुपात, ओके बी अनुपात मत लीजिए, मैंने यहाँ पर एक्स अनुपात और समानुपात एक्स ले लिया और यहाँ पर बी ले लिया। तो मध्य अनुपात होता क्या है कि यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ओके बराबर में ए और बी, ओके ये हो गया, ठीक है। तो इसके ऊपर अंडर रूट रख देंगे और इसको हटा देंगे हम, तो ये हो गया हमारा क्या, मध्य अनुपाती, ये हो गया हमारा मध्य अनुपाती। तो मध्य अनुपाती में यहीं पर हम जो है इस क्वेश्चन कर लेते हैं पहले छः प्लस आपका अंडर रूट ट्वेंटी सेवन, ओके, और इसका ये वाला हमारे ये लगा दिया हमने इसको, सिक्स माइनस ट्वेंटी सेवन का अंडर रूट ये है, आपको ये वाला लगा दिया, ओके। तो आपको यहाँ पर एक फॉर्मूला मिल रहा होगा, सिक्स का स्क्वायर ओके माइनस ट्वेंटी सेवन का जो है अंडर रूट का स्क्वायर, कि ये मिल रहा है आपको, ये फॉर्मूला मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, मिल रहा है भाई। सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो छंगनक छत्तीस हो जाएंगे, माइनस करेंगे इसमें ट्वेंटी सेवन में से यहाँ पर स्क्वायर अंडर रूट से स्क्वायर कट जाएगा, ये वन बाई टू होता है, याद रखेंगे। ये अंडर रूट की वैल्यू जो होती है वो वन बाई टू होती है, ये टू दिया हुआ है तो टू से टू कट जाएगा तो ट्वेंटी सेवन बचेगा। ट्वेंटी सेवन इसमें से करेंगे तो ये नाइन आएगा हमारे पास, अंडर रूट ऑलरेडी है हमारे पास, तो तीन हमारा जो आंसर है तीन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, तीन आएगा, तो तीन ही होगा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये तो हमारा मध्य अनुपाती। अगर हम तृतीय अनुपाती निकालते हैं, कितने तृतीय अनुपाती निकालते हैं, तो तृतीय अनुपाती कैसे निकालेंगे, ए हमारा कुछ हमारा रेशो है, फिर बी रेशो है, फिर बी के बाद एक और बी रेशो है, फिर एक्स है। ये आपका जो है तृतीय अनुपाती होता है, जिसमें ए जो है जो है हमारा जो बी बी क्या होता है हमारा बी स्क्वायर अपॉन ए जो होता है वो आपका क्या होता है, अनुपाती होता है, तृतीय अनुपाती में मैंने एक्स को तृतीय अनुपाती बोला इसलिए ध्यान दीजिएगा, ये तृतीय अनुपाती होता है बी स्क्वायर अपॉन ए, ये तृतीय अनुपाती होती है। चतुर्थ अनुपाती क्या होता है, अगर चतुर्थ अनुपाती आपसे पूछा गया हो तो ए अनुपात बी अनुपात और समानुपात सी अनुपात एक्स, तो ये दिया है, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना, बी अनु B into C upon A जो होता है वो होता है, और एक्स की जो वैल्यू हमारे ये हमारा चतुर्थ अनुपाती होता है, ये होता है, ठीक है, ओके। तो ये आपको मैंने तीनों के चारों जो है फॉर्मूले बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन दिया, यदि दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक दो है, उनकी लघुत्तम समावर्तक सत्तर है, तो तब संख्याएं होंगी, तब संख्याएं जो होंगी वो बतानी है, ओके। तो एलसीएम इंटू आपको पता है एचसीएफ बराबर होते हैं ए इंटू बी, दोनों संख्याएं, ओके। आपको दिया है दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक आपको दो दिया है, लघुत्तम समावर्तक आपको सत्तर दिया है, यानी कि ये दिया है, कितना दिया है, ये आ जाएगा आपको एक सौ चालीस। यानी कि आपको दो ऐसी संख्याएं ढूंढनी है जो एक सौ, इनका मल्टीप्लाई अगर हम करें तो एक सौ चालीस मिले। अगर हम ऑप्शन वन में लेते हैं टू और थ्री का मल्टीप्लाई करते हैं तो ये सत्तर देते हैं हमें, कितना देते हैं, सत्तर देते हैं। तो क्या सत्तर आ रहा है क्या नहीं आ रहा है हमारा, ये भी ऑप्शन वन गलत है। इसका करेंगे छः, ओके छः सात बयालीस तो चार सौ बीस आएगा, ये भी हमारा गलत, ओके। सात चौक अट्ठाईस, ये भी दो सौ अस्सी आया, ये भी अठारह, चौदह का दस से करेंगे तो ये मिलेगा एक सौ चालीस, यहीं से हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर में, ओके। तो एक option number four is the correct answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, तीन सौ तिरसठ में से क्या घटाया जाना चाहिए कि उत्तर का पूर्ण वर्ग हो, उत्तर जो है वो पूर्ण वर्ग हो। अब एक चीज बताइएगा मुझे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर मैं यहाँ पर एक चीज़ मुझे बताइएगा, यहाँ पर अगर मैं बीस का स्क्वायर करता हूँ तो मेरे पास मिलेगा कितना, चार सौ। अब मैं बीस का स्क्वायर कर दिया भाई मैंने, तो मैंने कहा यार बीस का स्क्वायर करा ये ज़्यादा हो गया। मैं उन्नीस का स्क्वायर करता हूँ, ओके, उन्नीस का स्क्वायर जो होता है वो होता है थ्री सिक्स वन, ओके, ये हो गया मेरे पास, ठीक है। अब मैं अठारह का स्क्वायर करता हूँ तो अठारह का स्क्वायर होता है आपका तीन सौ चौबीस। तो देखिए एक चीज़ बताइएगा, इसके नियरेस्ट कौन है, इसका नियरेस्ट है तीन सौ इकसठ। मैं तीन सौ इकसठ में तीन सौ तिरसठ में से अगर मात्र दो घटा दूँ तो ये जो है उन्नीस का क्या जाएगा, वर्ग आ जाएगा। तो यहीं पे से माइनस टू ऑप्शन आ गया हमारा, यही आंसर होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, चार अंकों की वह न्यूनतम पूर्ण संख्या जो कि एक पूर्ण वर्ग है, एक पूर्ण वर्ग है। वेरी इजी क्वेश्चन, क्यों? क्योंकि देखिए सौ जो है, एक हज़ार जो है किसी का पूर्ण वर्ग नहीं है, एक हज़ार बारह ही पूर्ण वर्ग नहीं है, दस या इक्यासी है। वो कैसे है एक चीज़ बताइएगा मुझे। मैंने फिर से जो है तीस का स्क्वायर करा तो ये आ गया मेरे पास नौ सौ, ओके। मैंने इकतीस का स्क्वायर करा तो ये बार मेरे पास आएगा कितना, नौ सौ इकसठ। मैंने बत्तीस का स्क्वायर करा तो ये आएगा दस सौ चौबीस, कितना आएगा दस सौ चौबीस, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा था चार अंकों का न्यूनतम पूर्ण वर्ग, चार अंकों का, तीस का अगर, अगर मैं ती, ओके सॉरी यहाँ पर बत्तीस का करूँगा, बत्तीस के अगर मैं तैंतीस का करता, मतलब मैं तैंतीस का करता तो तैंतीस का क्या आता देखिएगा, तीन तिरका नौ, तीन तिरका नौ, ओके यहाँ पर कर लेते हैं तैंतीस इंटू तैंतीस, ठीक है, तीन तिरका नौ, तीन तिरका नौ, ओके, फिर से तीन तिरका नौ, फिर से तीन तिरका नौ, ओके, यहाँ से नौ आएगा, ये नमन, ओके, नौ नौ अठारह की आठ, एक आ जाएगा, यहाँ से कितना है दस, यानी कि ये दस संख्याओं का सबसे ये बड़ा हो गया, ओके, ये बड़ा हो गया। यहाँ से तीन संख्या आ रही थी, यहाँ से चार संख्या स्टार्ट हो गई, चौथी संख्या कहाँ से स्टार्ट हुई, यहाँ से। अगर तैंतीस से करते तो ये और बड़ी हो जाती, इसलिए हम बत्तीस का स्क्वायर करेंगे और बत्तीस का स्क्वायर करा तो दस सौ चौबीस मिलते हैं। तो दो का जो आप दस के, दो का आप दस के ऊपर पावर लगाते हैं, यही जो है आपका आंसर होता है ये वाला। यही जो है दो की पावर, सॉरी दो की पावर जो है, सॉरी तीन की पावर, सॉरी बत्तीस की पावर पाँच लगाते हैं तो ये भी आपका आंसर है, बत्तीस स्क्वायर भी आंसर। ओके चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या एक अभाज्य नहीं, एक अभाज्य संख्या, एक अभाज्य संख्या है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या होती क्या है? वह संख्या अभाज्य संख्या होती है, जैसे मान लीजिए कि तीन, मैंने बोला आपसे अभाज्य संख्या दो भी होती है, ओके, और आपका पाँच भी होती है और सात भी होती है। अभाज्य संख्या वह संख्या होती है जिनका गुणनखंड या इनके फैक्टर जो होते हैं या तो तीन आता है या फैक्टर में या फिर एक आता है, यानी दो फैक्टर ही हमारे पास आते हैं। कितने गुणनखंड आते हैं? दो ही गुणनखंड आते हैं। दो का या तो एक से गुणा होगा या एक से एक गुणा होगा, ठीक है। तीन का गुणा पाँच का या तो एक से होगा या एक, यानी फाड़ा हम ये बोल सकते हैं कि ये जितनी भी वैल्यू होंगी अभाज्य संख्या होंगी वो या तो एक के पहाड़े में आएंगी, एक के पहाड़े में तो हर एक वैल्यू आती है, कोई सी भी लगा लीजिएगा, ठीक है।
और या तो वो खुद के ही पहाड़े में आएंगी, दूसरे के पहाड़े के किसी में भी नहीं आएंगी। तो ये होती है अभाज्य संख्या। तो ये आपको समझ गए आ गई। तो देखेंगे आप एक उनतीस का देख लीजिए, उनतीस को आप काटेंगे तो आप उनतीस को तीन से काट लीजिए तो आप तीन चौक बारह, तीन और चार, ओके तीन चौक बारह हो गया, ओके फिर तीन तिर का नौ, ठीक है, तो ये इसका और इंटू वन आपको ये भी आ गया। तो ये इसमें कितने बार आ रहा है भैया, तीन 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 बार आ रहा है, बहुत बार आ रहा है, इसको हटा दीजिए। फिर इक्कीस यानी ग्यारह ग्यारह इंटू होता है, ये मल्टीप्लाई होता है और इंटू वन होता है। हमने हमने कितने बोले थे, या तो ये तीन खुद तीन के पाड़े तीन में आएगा या एक में आएगा, यानी इसके फैक्टर मात्र दो होने चाहिए, इसके तो तीन फैक्टर हो रहे हैं। ओके, अभाज्य संख्या वह होती है जिसके मात्र दो फैक्टर होते हैं। ओके, एक सौ पंद्रह की बात करें तो पाँच से काट लीजिए, पाँच दूनी दस, ओके पाँच दूनी दस बच गया कितना, एक, पाँच थी पंद्रह, ओके पाँच थी पंद्रह, ओके और इंटू वन। तो ये क्या हो गया, ये तो बिल्कुल सिंपल है, ये तो हमारे पास पाँच दूनी दस और यहाँ पर पाँच पंद्रह, ये तो फिर भी हमारा देखा जाए तो ये कितने हो गए, बहुत सारे हो गए, मतलब तीन तीन चार चार हो गए, तो हटा दीजिए, बस एक ही संख्या हमारे पास बच जाएगी एक सौ सात, जो कि एक सौ खुद के ही पहाड़े में आएगी और एक के पहाड़े में आएगी, इसके दो ही फैक्टर होंगे, एक सौ सात ऑप्शन आएगा हमारा वन। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है हमें दो शहरों ए और बी की जनसंख्या पाँच अनुपात छः के अनुपात में है। शहर ए की जनसंख्या को शहर बी की जनसंख्या के प्रतिशत के रूप में व्यक्त करना है, वो आपको बताना है। शहर ए का अनुपात और शहर बी का अनुपात दिया आपको, कितना दिया है भैया, पाँच अनुपात छः दिया है। बोला है ए की जनसंख्या को बी की जनसंख्या के प्रतिशत में लिखना है। ए की जनसंख्या है पाँच, बी की संख्या है छः और ये इसको प्रतिशत में लिखना है। तो आप देखेंगे, आप एक चीज़ मुझे बताइएगा यहाँ से, जिसने भी परसेंटेज, मैंने बहुत पहले परसेंटेज पढ़ाया था, अगर पढ़ा हो किसी ने या आगे पढ़े हो तो वन बाई सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, सिक्सटीन पॉइंट थ्री थ्री। यहाँ पर पाँच दिया है तो पाँच का इंटू अगर हम करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये बन जाएगा एट्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री, ये वैल्यू, ठीक है। ओके, अगर ये भी नहीं आ रहा है तो आपको एक चीज़ और पता होगा, one by six plus two by, okay ये क्या होता है, वन बाई थ्री बराबर कितना होता है, थ्री पॉइंट तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री ये होता है। अगर मैं सिक्स की बात करूं तो इसमें टू लग जाएगा, तो यहाँ से भी वो जो है आपके जो चीज़ है वो बन जाएगी, अगर आप चाहें तो बना सकते हैं। इसका जो आंसर आएगा वो आएगा eighty three point three three percent. Okay, तो आंसर जो है हमारा ऑप्शन नंबर टू में आएगा। कैसे ही बना सकते, परसेंटेज आपको ऊपर है, आप कैसे बना पा रहे हो, आपको परसेंटेज आप कैसे कर पा रहे हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, चलिए फ्रेंड, आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। Thank you for watching this video. आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए इसकी pdf आपको telegram Group में मिल जाएगी। Thank you for watching this video. आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।